Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, स्वागत है आपका Indian Education Power में। आज हम प्रश्नावली 5.2 के प्रश्नों को हल करेंगे। इन प्रश्न में पहले प्रश्न में लिखा गया है, निम्नलिखित सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए जहां A.P का प्रथम पद ए सर्वांतर डी और एनवा पद ए एन है। तो इस प्रश्नावली के प्रश्न को हल करने के लिए देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है सूत्र में टी एन या ए एन बराबर A plus N minus one into D. इसी सूत्र की मदद से या एल बराबर A plus N minus one into D, सिर्फ इन दोनों सूत्रों की मदद से इस प्रश्नावली के सभी प्रश्नों को हल कर देंगे बहुत ही आसानी से। तो आप लोग इस सूत्र का एक स्क्रीनशॉट अपने पास रखिए जिससे हम लोग आसानी से इस प्रश्नावली को हल कर सकें। पहले प्रश्न में ही पांच प्रश्न दिए गए हैं। शुरू करते हैं पहले प्रश्न के पहले प्रश्न को। पहला प्रश्न में लिखा गया है, सारणी में देख सकते हैं, ए बराबर दिया गया है सात, डी बराबर दिया गया है तीन, एन बराबर दिया गया है आठ और ए एन जो है हमें ज्ञात करना है। तो सूत्र में देख सकते हैं ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. तो इसे ही नोट करेंगे, इसे हमें ज्ञात करना है। तो लिखेंगे चूंकि ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D, तो जो है ए एन ज्ञात करना है तो लिखेंगे ए एन, ए एन बराबर हो जाएगा ए के स्थान पर सात रख देंगे, प्लस है, और एन के स्थान पर रखेंगे हम लोग आठ, क्योंकि प्रश्न में दिया गया है, माइनस वन और डी के स्थान पर लिखेंगे तीन। जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा सात प्लस घटा घटा लेते हैं तो सात गुणे तीन हो जाएगा। जब इसे हल करेंगे तो सात प्लस इक्कीस और इक्कीस और सात जोड़ देंगे तो हमें अट्ठाईस प्राप्त हो जाएगा, यानी कि ए एन का मान कितना होगा, अट्ठाईस होगा। तो बस यह प्रश्न लिख चुका है, लिखेंगे अतः ए एन बराबर अट्ठाईस। इसी प्रकार इसी प्रश्न का दूसरा प्रश्न करते हैं। दूसरा प्रश्न दिया गया है ए बराबर माइनस अठारह, और डी का मान जो है ज्ञात करना है हमें। प्रश्न में एन के स्थान पर हमें दस और जो है ए एन बराबर जीरो दिया गया है, एन बराबर जीरो दे दिया गया है प्रश्न में। तो हमें इसे हल करने के लिए बहुत ही आसानी से हल करेंगे, सिर्फ हमें इसी सूत्र का प्रयोग करना है। लिखेंगे ए एन बराबर, चूंकि ए एन बराबर a plus n minus one into d. इसका प्रयोग हम लोग क्यों कर रहे हैं सूत्र का, क्योंकि इस सूत्र में यह चारों जो है सिंबल दिए गए हैं। देख सकते हैं ए भी दिया गया है, डी भी दिया गया है, एन भी और ए एन भी, सभी सिंबल हैं, इसलिए इस सूत्र का प्रयोग कर रहे हैं। लिखेंगे ए एन के स्थान पर जीरो बराबर ए, ए के स्थान पर लिखेंगे माइनस अठारह प्लस एन के स्थान पर लिखेंगे दस माइनस वन इंटू डी के स्थान पर डी रहने देंगे, क्योंकि डी का मान जो है ज्ञात करना है। तो हमें ज्ञात करने के लिए यहाँ से माइनस अठारह का पक्षांतर कर देंगे तो यह हो जाएगा प्लस अठारह बराबर, यहाँ से घटा लेते हैं तो जब घटाएंगे तो नौ प्राप्त होगा, लिखेंगे नौ डी। डी का मान ज्ञात करेंगे, देख सकते हैं जब डी का मान ज्ञात करेंगे तो नौ नौ जो है अठारह से अठारह के बटे में चला जाएगा, यानी कि नौ से भाग लगा देंगे तो डी बराबर हमें प्राप्त होगा, डी बराबर हो जाएगा नौ से भाग कर देते हैं अठारह में तो दो प्राप्त हो जाएगा। तो यह जो है डी का मान हमें यानी कि सर्वांतर का मान हमें ज्ञात हो चुका है। लिखेंगे इसलिए डी बराबर दो। अब हम पहले प्रश्न के ही तीसरे प्रश्न को हल करेंगे। तीसरा प्रश्न में हमें जो है दिया गया है बुक में ए का मान जो है ज्ञात करना है और डी का मान जो है माइनस तीन दिया गया है, डी बराबर माइनस तीन, एन का मान जो है अठारह, एन का मान अठारह और ए एन बराबर माइनस पाँच दिया गया है। लिखेंगे ए एन बराबर जो है प्रश्न में हमें दिया गया है माइनस पाँच। अब हमें ए का मान ज्ञात करना है और देख सकते हैं यह चारों जो सिंबल हैं इसी सूत्र में विद्यमान है, इसी सूत्र में दिए गए हैं। तो इस सूत्र को लिखेंगे, लिखेंगे चूंकि ए एन बराबर a plus n minus one into d. अब इन सभी जो है सिंबल के मान यहाँ से लिख लेंगे। ए एन का स्थान पर लिखेंगे माइनस पाँच, माइनस पाँच लिखने के बाद लिखेंगे ए का मान। देख सकते हैं ए का मान हमें ज्ञात करना है तो लिखेंगे ए, लिखेंगे ए के स्थान पर प्लस एन, एन के स्थान पर देख सकते हैं अठारह है तो लिखेंगे अठारह माइनस वन इंटू डी के स्थान पर जो है माइनस तीन लिख देंगे, माइनस तीन।
और जब इसे हल करेंगे तो लिखेंगे माइनस पाँच बराबर लिखेंगे ए प्लस, और जब इसे घटा लेंगे तो सत्रह ज्ञात होगा, लिखेंगे सत्रह गुणे माइनस तीन। और जब यहाँ से हम लोग अगली लाइन हल करेंगे इसे तो यह हो जाएगा माइनस पाँच बराबर ए प्लस, यहाँ ए प्लस नहीं होगा क्योंकि सत्रह का तीन में गुणा होगा, तो जब प्लस माइनस का गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा, और जो है सत्रह का जो है गुणा करना होगा तीन में, तो हमें जो है इक्यावन प्राप्त होगा, यानी कि फिफ्टी वन प्राप्त हो जाएगा। जब इसका पक्षांतर करेंगे हम लोग फिफ्टी वन का, तो यह हो जाएगा माइनस पाँच तो पहले से है बाएं पक्ष में, और यहाँ से जब इसका पक्षांतर होगा तो यह यह हो जाएगा प्लस इक्यावन, यानी कि फिफ्टी वन बराबर लिखेंगे ए। अब इसमें से हमें जो है घटा लेना है, इक्यावन में से पाँच घटाएंगे तो हमें जो है छियालीस प्राप्त होगा, छियालीस प्राप्त हो जाएगा ए बराबर, तो लिखेंगे अतः अतः ए बराबर जो है हमें छियालीस प्राप्त होता है, लिखेंगे फोर्टी सिक्स। अब इसी प्रश्न का पहले प्रश्न का ही चौथा प्रश्न हल करेंगे। यह जो है चौथा प्रश्न हल करने वाले हैं। चौथा प्रश्न में ए के स्थान पर दिया गया है माइनस अठारह दशमलव नौ, अठारह दशमलव नौ दिया गया है, और जो है डी के स्थान पर हमें डी के स्थान पर दो दशमलव पाँच दिया गया है। प्रश्न में दो दशमलव पाँच लिखा गया है। एन का मान जो है ज्ञात करना है, तो इसे क्वेश्चन मार्क द्वारा इसे रहने देंगे लिखकर, और उसके बाद एन का मान जो है हमें तीन दशमलव छह दिया गया है। एन का मान जो है प्रश्न में देख सकते हैं एन बराबर तीन दशमलव छह दिया गया है। इसे भी लिखेंगे ए एन बराबर A plus N minus one into D, सूत्र होता है N minus one into D. इसी सूत्र पर इन सभी पदों को रखते हुए हल करेंगे। लिखेंगे ए एन के स्थान पर तीन दशमलव छह, तो लिखेंगे तीन दशमलव छह बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे माइनस अठारह दशमलव नौ प्लस एन, एन के स्थान पर देख सकते हैं हमें ज्ञात करना है, तो ऐसे ही इसे छोड़ देंगे, लिखेंगे एन माइनस वन और डी के स्थान पर देख सकते हैं हमें लिखना है दो दशमलव पाँच, तो लिखते हैं दो दशमलव पाँच। जब इसका पक्षांतर करेंगे बाएं पक्ष में माइनस अठारह दशमलव नौ का पक्षांतर करते हैं बाएं पक्ष में, तो ये प्लस में, में परिवर्तित हो जाएगा, तो लिखेंगे तीन दशमलव छः प्लस अठारह दशमलव नौ बराबर हो जाएगा एन माइनस वन इंटू दो दशमलव पाँच। अब इन दोनों को जोड़ लेंगे तो हमें जो प्राप्त होगा बाईस दशमलव पाँच। इन दोनों को जोड़ने पर जो है हमें बाईस दशमलव पाँच जो है ज्ञात होगा, तो लिखेंगे बाईस दशमलव पाँच बराबर लिखते हुए इसे ऐसे ही नोट कर लेंगे एन माइनस वन और इंटू में दो दशमलव पाँच को। अब दो दशमलव पाँच का हम लोग पक्षांतर करेंगे तो यह जो है दो दशमलव पाँच इंटू में है, तो यहाँ पर जब पक्षांतर करेंगे तो डिवाइड में परिवर्तित हो जाएगा। तो लिखेंगे दो दस बाईस दशमलव पाँच बाईस दशमलव पाँच बटे में दो दशमलव पाँच बराबर लिखेंगे एन माइनस वन। जब इसे हम लोग भाग करेंगे तो हमें जो है नौ प्राप्त हो जाएगा, तो लिखेंगे एन माइनस वन बराबर नौ। और एन का मान जब ज्ञात करना है तो माइनस एक का पक्षांतर कर देंगे तो यह हो जाएगा, यहाँ से लिखेंगे एन बराबर नौ प्लस एक और इन दोनों को जोड़ेंगे तो दस प्राप्त होगा। तो जो है हमें एन का मान ज्ञात हो चुका है, नीचे लिखेंगे अतः अतः एन बराबर दस। अब हम पहले प्रश्न के ही अब हम पहले प्रश्न के ही पांचवें प्रश्न कॉल करेंगे, नोट करेंगे। यह जो है पहले प्रश्न का ही पांचवा प्रश्न है। प्रश्न में दिया गया है ए बराबर तीन दशमलव पाँच, ए बराबर तीन दशमलव पाँच दिया गया है और डी के स्थान पर हमें जीरो प्राप्त है, डी के स्थान पर जीरो और एन के स्थान पर एक सौ पाँच दिया गया है। और प्रश्न में कह रहा है कि ए एन का मान ज्ञात कीजिए, यानी कि ए एन बराबर हम लोग क्वेश्चन मार्क लिख लेंगे। और इसे हल करने के लिए हम जो है इसी सूत्र का प्रयोग करेंगे, पहले सूत्र का लिखेंगे चूंकि ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो यहाँ से ए एन के स्थान पर हमें तो ज्ञात करना है, तो ए एन के स्थान पर ए एन ही लिखेंगे, लिखेंगे ए एन बराबर ए, ए के मान पर देख सकते हैं दिया गया है तीन दशमलव पाँच, तो लिखेंगे तीन दशमलव पाँच प्लस एन, एन के स्थान पर लिखेंगे एक सौ पाँच, लिखेंगे एक सौ पाँच माइनस वन इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे जीरो।
तो एन बराबर हो जाएगा हमें तीन दशमलव पाँच प्लस, और देख सकते हैं जब घटाएंगे 105 में से एक तो 104 होगा, और 104 का गुणा जीरो में करेंगे तो जीरो प्राप्त होगा, तो लिखेंगे जीरो। तो इस प्रकार जो है हमें ए एन का मान जो है तीन दशमलव पाँच ज्ञात होता है। यह जो है पहले प्रश्न के सभी प्रश्न लग चुके हैं। अब दूसरे प्रश्न के प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न में देख सकते हैं लिखा गया है, निम्नलिखित में सही उत्तर चुनिए और उसका औचित्य दीजिए। तो अब हम दूसरे प्रश्न के पहले प्रश्न को हल करने वाले हैं। यह जो है दूसरे प्रश्न का पहला प्रश्न है और लिखेंगे, देख सकते हैं प्रश्न में एक श्रेणी दिया गया है A.P., लिखा गया है दस सात चार और ऐसे करते हुए लिखा है का दसवां पद, का तीसवां पद लिखा गया है, तीसवां पद, तीसवां पद ज्ञात करना है हमें। जब तीसवां पद ज्ञात करना है तो इसके सिंबल इसी में से हम लोग ज्ञात करेंगे। जो सबसे पहला जो संख्या है वह प्रथम पद यानी कि ए कहलाता है, तो लिखेंगे ए बराबर दस। और हमें सर्वांतर डी ज्ञात करना है तो डी बराबर होता है T two minus T one, यानी कि T two minus T one यानी कि दूसरे पद में से पहले पद को घटाना है, यानी कि सात माइनस लिखेंगे दस, तो हमें जो है डी का मान जो प्राप्त होता है माइनस तीन प्राप्त होता है। तीसवां पद कह रहा है, तो जब वह पद कह रहा है तो उसे ए एन मानते हैं, लिखेंगे ए एन यानी कि तीसवां, एन बराबर कितना, तीसवां पद ज्ञात कर रहा है। हमें जो है ए एन जो दिया गया है इसमें तीसवां ज्ञात करना है, तीसवां पद ज्ञात करना है यहाँ पर, तो लिखेंगे ए तीस, ए तीस जो है ज्ञात करना है। और जो है तीसवां कर रहा है तो एन बराबर जो है तीस लिखेंगे, एन बराबर तीस। तो देख सकते हैं इसमें ए के स्थान पर दस, डी के स्थान पर माइनस तीन, ए एन यानी कि ए तीस ज्ञात करना है और एन के स्थान पर तीस हम लोग प्रयोग करेंगे। लिखेंगे चूंकि ए एन बराबर होता है सूत्र A plus N minus one into D, तो ए एन एन के लिखेंगे ए तीस, देख सकते हैं ए तीस जो है ज्ञात करना है हमें, तो लिखेंगे ए तीस बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे दस प्लस लिखेंगे एन माइनस वन, एन का मान कितना है तीस है, तो लिखेंगे तीस माइनस वन और इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस तीन।
जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा दस प्लस, यहाँ पर देख सकते हैं जब घटाएंगे तीस में से घटाएंगे तो उनतीस ज्ञात होगा और गुणे लिखेंगे माइनस तीन बराबर दस, और यहाँ से प्लस माइनस का जब गुणा करेंगे हम तो माइनस ज्ञात होगा और उनतीस का जो है तीन में गुणा कर देंगे तो हमें सत्तासी यानी कि सत्तासी प्राप्त हो जाएगा। जब इसे घटाएंगे तो हमें जो है माइनस सेवेंटी सेवन यानी कि सतहत्तर ज्ञात होगा। तो अतः जो है ए तीस यानी तीसवां पद जो है सतहत्तर माइनस सतहत्तर होगा और ऑप्शन में जो है तीसरा ऑप्शन सही है। तो लिखेंगे अतः, अतः विकल्प सी सही है, अतः विकल्प, विकल्प सी सही है। यह जो है दूसरे प्रश्न का पहला प्रश्न था। अब हम दूसरे प्रश्न के दूसरे प्रश्न को हल करेंगे। दूसरा प्रश्न का दूसरा प्रश्न, प्रश्न में एक श्रेणी दिया गया है माइनस तीन माइनस एक बटे दो दो और इसी प्रकार करते हुए इसका श्रेणी का ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। ग्यारहवां पद, ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। लिखा गया है ग्यारहवां पद है। तो हमें जो है इस श्रेणी से कुछ सिंबल को जो है छांटना होगा। लिखेंगे प्रथम पद यानी कि ए बराबर देख सकते हैं इसमें दिया गया है माइनस तीन और डी का मान ज्ञात करते हैं तो डी बराबर होता है T two minus T one यानी कि दूसरे पद में से पहले पद को घटाएंगे तो लिखेंगे माइनस एक बटे दो और यह हो जाएगा प्लस तीन। जब इसे हल करेंगे तो हमें ज्ञात हो जाएगा यहाँ पर पाँच बटे दो। और देख सकते हैं इसका ग्यारहवां पद कह रहा है, ग्यारहवां पद, तो जब इसे लिख सकते हैं एन बराबर ग्यारह और ए ग्यारह जो है हमें ज्ञात करना है। तो लिखेंगे चूंकि सूत्र में देख सकते हैं ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D, तो लिखेंगे ए एन बराबर A plus N minus one into D. A N के स्थान पर लिखेंगे ए ग्यारह क्योंकि हमें ग्यारहवां पद ज्ञात करना है, और ए के स्थान पर लिखेंगे माइनस तीन प्लस एन के स्थान पर देख सकते हैं ग्यारह लिखेंगे और डी के स्थान पर जो है पाँच बटे दो लिखेंगे, पाँच बटे दो।
अब इसे हल कर, करेंगे। ग्यारहवां पद ज्ञात करना है हमें, तो लिखेंगे ए ग्यारह बराबर माइनस तीन प्लस, अब हमें जो है ग्यारह में से क्या घटा देना है, एक को घटा देना है, तो यह हो जाएगा दस गुणे पाँच बटे दो, पाँच बटे दो, ये बराबर लिखेंगे ए ग्यारह बराबर हो जाएगा माइनस तीन प्लस और दो को दस से विभाजित कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा पाँच, तो लिखेंगे पाँच गुणे पाँच, तो ए एन बराबर हो, ए ग्यारह बराबर हो जाएगा माइनस तीन प्लस पाँच का पाँच में गुणा कर देंगे तो पच्चीस ज्ञात हो जाएगा। अब हमें पच्चीस में से तीन को घटा लेना है तो लिखेंगे ए ग्यारह बराबर हो जाएगा, यहाँ से घटाएंगे तो हमें बाईस ज्ञात हो जाएगा, बाईस। लिखेंगे अतः, अतः विकल्प, विकल्प, विकल्प जो है बी सही है, लिखेंगे बी सही है। और दूसरा प्रश्न भी लग चुका है। अब हम तीसरे प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में रिक्त खानों के पदों को ज्ञात कीजिए। इसमें जो है पांच प्रश्न दिए गए हैं और पांच प्रश्न में कुछ स्थान जो है रिक्त हैं, यानी कि खाली हैं। इन प्रश्नों को हल करते हैं, नोट करते हुए लिखेंगे। तीसरे प्रश्न का पहला प्रश्न करते हैं। पहला प्रश्न, प्रश्न में जो है देख सकते हैं पहला पद यानी कि ए बराबर दो दिया गया है और तीसरा पद यानी कि ए थ्री दिया गया है, ए थ्री, ए थ्री दिया गया है, ए थ्री छब्बीस दिया गया है। और हमें जो है दूसरा पद यानी कि ए टू ज्ञात करना है, ए टू ज्ञात करना है। तो ए थ्री के स्थान पर हम लोग लिखेंगे चूंकि ए थ्री, चूंकि सूत्र होता है ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D होता है, और ए थ्री यदि करते हैं हम लोग यहाँ पर तो इसमें तीन पद हैं ए एन, तो लिखेंगे ए थ्री, ए थ्री बराबर हो जाएगा, देख सकते हैं एन के स्थान पर क्या हो गया है, तीन हो चुका है। तो ए का मान लिखेंगे दो प्लस एन के स्थान पर लिखेंगे तीन माइनस वन और इंटू डी के स्थान पर डी ही लिख देंगे। यहाँ देख सकते हैं ए थ्री, ए थ्री के स्थान पर लिखेंगे छब्बीस, तो लिखते हैं छब्बीस बराबर दो प्लस घटाएंगे तो दो प्राप्त होगा और लिखेंगे डी।
जब इसका हम लोग पक्षांतर करेंगे दो का तो लिखेंगे छब्बीस माइनस दो बराबर दो डी। जब इसे घटाएंगे तो हमें जो है चौबीस प्राप्त होगा, बराबर लिखेंगे टू डी। अब डी का मान ज्ञात करना है हमें, तो दो से भाग कर देंगे चौबीस में, तो यह हो जाएगा चौबीस बटे में दो, यानी कि हमें जो है डी का मान ज्ञात हो चुका है। तो लिखेंगे इसलिए, इसलिए ज्ञात करना है ए टू, ए टू ज्ञात करना है, तो ए टू बराबर होता है ए प्लस एन, एन के स्थान पर टू लिखेंगे, two minus one into D, यानी कि ए प्लस डी होता है। तो एक मान पहले से ही ज्ञात है, प्रश्न में दिया गया था दो, तो लिखेंगे दो, और प्लस जो है डी के स्थान पर हम लोग ज्ञात किए हैं बारह, तो लिखेंगे बारह, और जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो हो जाएगा चौदह। और जो है देख सकते हैं ए टू जो है यानी कि दूसरा पद चौदह हमें ज्ञात हो चुका है। तो यही जो संख्या है जो रिक्त स्थान के दूसरे स्थान पर हमें भरना है, तो लिखेंगे अतः, अतः रिक्त स्थान, रिक्त स्थान बराबर हो जाएगा चौदह। अब हम तीसरे प्रश्न के ही दूसरे प्रश्न को हल करेंगे। दूसरा प्रश्न दिया गया है, प्रश्न में देख सकते हैं इसमें दूसरा पद यानी कि ए टू दिया गया है। दूसरा पद यानी कि ए टू, ए टू को लिखते हैं ए प्लस डी, दिया गया है तेरह, तेरह दिया गया है, इसे समीकरण नंबर वन मान लेंगे। और जो है चौथा पद दिया गया है, लिखेंगे ए फोर, चौथा पद जो है ए प्लस थ्री डी दिया गया है, थ्री डी प्रश्न में दिया गया है तीन, और इसे समीकरण हम लोग दो मान ज्ञात कर लेंगे। देख सकते हैं यह जो है यह दोनों समीकरण जो है एक युग्म समीकरण की तरह है। तो लिखेंगे समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण एक में से में से समीकरण दो को घटाने पर, दो को घटाने पर, जब समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाएंगे तो लिखेंगे ए प्लस डी बराबर तेरह और लिखेंगे ए प्लस थ्री डी बराबर तीन। इसे घटाते समय चिन्ह बदल लिया जाता है तो चिन्ह बदल देंगे। और जो देख सकते हैं पहला पद जो है कट जाएगा क्योंकि एक प्लस में है और एक माइनस में है। जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा हमारा माइनस टू डी बराबर लिखेंगे दस।
तो d बराबर ज्ञात होगा दस बटे में माइनस टू। जब भाग करेंगे तो हमें जो है d का मान माइनस पाँच ज्ञात होगा। लिखेंगे d बराबर माइनस पाँच, d बराबर माइनस पाँच समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर जब इसे समीकरण एक में रखेंगे, देख सकते हैं समीकरण एक जो है दिया गया है a प्लस डी, डी दिया गया है, डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस पाँच बराबर लिखेंगे तेरह। जब इसे हल करेंगे तो हो जाएगा ए माइनस पाँच बराबर तेरह, और जब इसका पक्षांतर करेंगे माइनस पाँच का तो ए बराबर ज्ञात होगा तेरह प्लस पाँच अर्थात जो है अठारह ज्ञात होगा। ए और डी हमें ज्ञात हो चुका है तो लिखेंगे हमें जो है प्रश्न में जो है जो खाली स्थान है वह पहला स्थान जो है खाली है, यानी कि ए वन ज्ञात करना है, ए का मान ज्ञात करना है। ए वन बराबर होता है ए, और ए जो है दिया गया है देख सकते हैं अठारह, तो लिखेंगे अठारह, यहाँ पर लिखेंगे इसलिए। और जो है प्रश्न में तीसरा पद ज्ञात करना है, तीसरा पद यानी कि लिखेंगे ए थ्री, और ए थ्री ज्ञात करने के लिए लिखेंगे ए थ्री बराबर ज्ञात करना है हमें, ए थ्री बराबर होता है A plus two D, A plus two D. तो इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं ए के स्थान पर लिखेंगे अठारह प्लस टू इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस पाँच। यहाँ हल कर लेते हैं तो यह हो जाएगा अठारह माइनस दस हो जाएगा, और जब इसे घटाएंगे तो हमें जो है आठ ज्ञात होगा, लिखेंगे आठ। यानी कि जो प्रश्न है उस प्रश्न में पहले खाने में हमें अठारह भरना है और दूसरे खाने में आठ भर देना है। लिखेंगे अतः रिक्त स्थान की पूर्ति, या रिक्त स्थान लिख सकते हैं, रिक्त स्थान की पूर्ति की पूर्ति वाली संख्या लिखेंगे, पूर्ति वाली संख्या बराबर हो जाएगी। संख्या कौन सी है, पहले में लिखेंगे अठारह और दूसरे में जो है हमें आठ भर देना होगा।
अब हम तीसरे प्रश्न के तीसरे प्रश्न को हल करेंगे। तीसरे प्रश्न का तीसरा प्रश्न हल करने वाले हैं। प्रश्न में जो है लिखा गया है पांच और एक खाली स्थान, दो खाली स्थान देते हुए लिखा गया है नौ सही एक बटे दो। तो देख सकते हैं इसमें पहला पद यानी कि ए बराबर दिया गया है पांच और यहाँ जो है ये जो है चौथा पद है, तो लिखेंगे ए फोर और ए फोर बराबर होता है ए प्लस थ्री डी। हमें जो है ए लिखना है और ये चौथा है तो तीसरा डी के साथ गुणा हो जाएगा, तो ए प्लस थ्री डी का मान दिया गया है नौ सही एक बटे दो। यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ए ए फोर प्लस, देख सकते हैं ए फोर के स्थान पर लिखेंगे हम लोग नौ सही एक बटे दो, तो लिखेंगे ए फोर के स्थान पर लिखेंगे नौ सही एक बटे दो बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे पांच। ये जो है लिखेंगे दिया गया है, दिया है, यह दिया हुआ है और लिखेंगे चूंकि, चूंकि ए फोर के स्थान पर नौ सही एक बटे दो, ए के स्थान पर पांच और प्लस है तो लिखेंगे प्लस और तीन के स्थान पर तीन लिखते हुए डी लिख देंगे क्योंकि डी हमें ज्ञात करना है। तो लिखेंगे, इसे हल कर लेते हैं तो यह हो जाएगा दो का नौ में गुणा करेंगे तो अठारह और अठारह एक जोड़ देंगे तो यह हमें हो जाएगा उन्नीस बटे में दो बराबर लिखेंगे पांच प्लस तीन डी। पांच का पक्षांतर करेंगे तो यह हो जाएगा उन्नीस बटे में दो माइनस पांच बराबर तीन डी। अब इसे हल करते हैं। जब इसे हल करेंगे हम लोग तो यह हो जाएगा नौ बटे में दो बराबर लिखेंगे तीन डी। जब तीन से इसे विभाजित करेंगे नौ को भाग कर भाग में इसे भाग देंगे तो यह हो जाएगा डी बराबर नौ बटे में दो इंटू थ्री यानी कि तीन, और इसे हल करेंगे तो आएगा आंसर तीन बटे में दो, यानी कि डी का मान जो है हमें ज्ञात हो चुका है तीन बटे दो। तो हमें जो है प्रश्न में देख सकते हैं ज्ञात करना है दूसरा पद ए टू ज्ञात करना है, तो लिखेंगे इसलिए ए टू बराबर ए प्लस डी होता है सूत्र के अनुसार। तो लिखेंगे ए, ए के स्थान पर देख सकते हैं दिया गया है पांच, तो लिखेंगे पांच और प्लस डी के स्थान पर लिखेंगे तीन बटे दो, क्योंकि तीन बटे दो हम लोग ज्ञात किए हैं। जब इसे हल करेंगे तो हमें जो प्राप्त होगा तेरह बटे दो ज्ञात हो जाएगा, लिखेंगे तेरह बटे दो।
अब जो है इसे सही के रूप में बदल सकते हैं, तो इसे लिखेंगे छह सही एक बटे दो, छह सही एक बटे दो खाली स्थान में भरा जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर जो है तीसरा पद ज्ञात करना है, तो लिखेंगे ए थ्री बराबर ए थ्री, ए थ्री बराबर होता है A plus two D, A plus two D. तो ए के स्थान पर लिखेंगे पाँच plus two into D, D के स्थान पर लिखेंगे तेरह बटे में, यहाँ पर देख सकते हैं तीन बटे दो है डी का मान, तो लिखेंगे तीन बटे में दो, दो से दो को विभाजित हो जाएगा तो यह हो जाएगा पाँच और तीन आठ, तो यह है आठ। यानी कि दूसरे खाली स्थान पर यहाँ पर पहला खाली स्थान जो है उसमें छह सही एक बटे दो भरना होगा और जो दूसरा खाली स्थान है उसमें आठ भरना होगा। लिखेंगे अतः, अतः रिक्त स्थान की पूर्ति वाली संख्या, रिक्त स्थान की पूर्ति वाली संख्या, पूर्ति वाले संख्या लिख सकते हैं, वाले संख्या बराबर छह सही एक बटे दो और दूसरा जो होगा आठ हो जाएगा। यह जो है तीसरे का तीसरा लग चुका है। अब जो है तीसरे का चौथा ज्ञात करते हैं, तीसरे का चौथा हल करते हैं। तीसरे का चौथा जो है प्रश्न में दिया गया है माइनस चार और इसमें जो है चार खाली स्थान है, चार जो है खाली स्थान दिया गया है इस प्रकार दो तीन और चार, और जो है इसमें छठवां पद दिया गया है छह, छह दिया गया है। तो देख सकते हैं इस श्रेणी में जो है ए यानी कि प्रथम पद जो है कितना है माइनस चार है, और जो यह जो है छठवां पद, तो छठवां पद को लिखेंगे ए सिक्स, ए सिक्स बराबर होता है ए प्लस फाइव डी और इसका मान दे दिया गया है छह, तो लिखेंगे चूंकि ए सिक्स बराबर होता है ए प्लस फाइव डी, सूत्र यह सूत्र है, तो ए सिक्स, ए सिक्स के स्थान पर लिखेंगे छह क्योंकि छह दिया गया है, बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे माइनस चार, तो लिखेंगे माइनस चार प्लस फाइव डी।
अब जो है माइनस चार का पक्षांतर कर देंगे तो छः हो जाएगा और प्लस चार हो जाएगा, बराबर लिखेंगे फाइव डी यानी कि पाँच डी, और इन दोनों को जोड़ देंगे तो दस ज्ञात होगा। दस बराबर लिखेंगे पाँच डी और डी बराबर हमें ज्ञात हो जाएगा दस बटे में पाँच। जब पाँच से भाग करेंगे दस में तो दो जो है ज्ञात हो जाएगा। देख सकते हैं ए और डी का मान जो है ज्ञात हो चुका है, तो लिखेंगे इसलिए। अब हमें दूसरा पद ज्ञात करना है, ए टू ज्ञात करना है दूसरा पद। दूसरा पद ज्ञात करने के लिए लिखेंगे ए प्लस डी और ए का मान देख सकते हैं माइनस चार है और डी का मान जो है दो है, तो जब इसे हल करेंगे तो माइनस दो ज्ञात हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो है माइनस दो रखेंगे। इसी प्रकार तीसरा पद ज्ञात करते हैं जो खाली स्थान है तीसरे पद का, तो ए थ्री बराबर लिखेंगे ए प्लस टू डी होता है और ए, ए के स्थान पर लिखेंगे माइनस चार प्लस है तो प्लस लिखेंगे दो और गुणे डी के स्थान पर लिखेंगे दो, तो इस प्रकार हो जाएगा माइनस चार प्लस चार अर्थात कितना जीरो, यानी कि यहाँ पर हमें जीरो रखना होगा। अब हम लोग ए फोर ज्ञात करते हैं यानी कि चौथा पद, तो ए फोर बराबर हो जाएगा, ए फोर बराबर होता है ए प्लस थ्री डी, ए के स्थान पर लिखेंगे माइनस चार और प्लस जो है तीन का गुणा करते हुए डी का मान रखेंगे दो, तो जब इसे हल करेंगे तो हो जाएगा माइनस चार प्लस छः और छः में से चार को घटा देंगे तो कितना ज्ञात हो जाएगा दो, अर्थात जो है तीसरे खाली स्थान पर हमें दो भरना होगा। इसी प्रकार देख सकते हैं यह जो है पांचवा पद ज्ञात करना होगा अब हमें, तो लिखेंगे ए फाइव बराबर A plus four D, A plus four D, A का मान देख सकते हैं माइनस चार है तो लिखेंगे माइनस चार प्लस फोर और इंटू डी का मान लिखेंगे दो। जब इसे हल करेंगे तो हो जाएगा माइनस चार और इसका गुणा कर लेते हैं चार का दो में, तो यह हो जाएगा प्लस आठ। जब इसे घटाएंगे आठ में से चार को तो हमें चार ज्ञात होगा, यानी कि यह जो अंतिम खाली स्थान है इसमें चार भरना होगा। तो लिखेंगे अतः, अतः स्थान की पूर्ति करने वाले संख्या, स्थान की पूर्ति, पूर्ति करने वाले संख्या करने वाले संख्या बराबर हो जाएगा। पहले में भरेंगे माइनस दो, दूसरे में भरेंगे जीरो, तीसरे में दो और चौथे में जो है चार भर देंगे। अब हम तीसरे प्रश्न के ही पांचवें प्रश्न को हल करेंगे। यह जो है प्रश्न में पहला जो है खाली स्थान छोड़ दिया है और दूसरा पद को अड़तीस लिखते हुए तीन और खाली स्थान बनाया गया है और जो है इसके छठवें पद में माइनस बाईस लिखा गया है। अब हमें जो है इन खाली स्थानों की पूर्ति करना है तो लिखेंगे, यहाँ देख सकते हैं दूसरा पद है तो लिखेंगे ए टू, चूंकि ए टू यानी कि ए प्लस डी बराबर दिया गया है अड़तीस और यहाँ से देख सकते हैं यह जो है छठवें पद पर है तो लिखेंगे ए सिक्स बराबर ए प्लस फाइव डी बराबर दिया गया है माइनस बाईस। यह दोनों समीकरण की तरह है, युग्म समीकरण की तरह देख सकते हैं और इन दोनों समीकरण की मदद से हम लोग ए और डी का मान ज्ञात करेंगे। लिखेंगे समीकरण एक में से समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण दो को घटाने पर घटाने पर जब समीकरण एक में से दो को घटाएंगे तो पहले इसे नोट कर लेते हैं। ए प्लस डी बराबर अड़तीस और ए प्लस फाइव डी बराबर माइनस बाईस। तो जब इसे घटाएंगे तो निचले समीकरण का जो चिन्ह है बदल जाता है, तो प्लस है तो माइनस लिखेंगे और यहाँ माइनस है तो प्लस लिख देंगे। जब घटाएंगे तो पहला पद जो है कट जाएगा और दूसरे पद को डी वाले पद को घटाएंगे तो यह हो जाएगा माइनस चार डी बराबर, इन दोनों को जोड़ लेंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा यहाँ पर साठ प्राप्त हो जाएगा। लिखेंगे डी बराबर साठ बटे में माइनस चार और जब इसे भाग करेंगे तो हमें माइनस पंद्रह ज्ञात होगा। लिखेंगे डी बराबर माइनस पंद्रह समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर रखने पर चलिए समीकरण एक में रखते हैं। समीकरण एक देख सकते हैं लिखा गया है ए प्लस डी, डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह बराबर अड़तीस दिया गया है तो लिखेंगे अड़तीस, इसे लिखेंगे ए माइनस पंद्रह बराबर अड़तीस। अब जो है माइनस पंद्रह का पक्षांतर कर देंगे तो यह हो जाएगा अड़तीस प्लस पंद्रह जो है ए बराबर होगा। अभी इन दोनों को हम लोग जोड़ लेंगे तो लिखेंगे ए बराबर जो है इन दोनों को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा आठ पाँच जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा तेरह को तीन लिख देंगे और इन दोनों को जोड़ेंगे तो तीन और एक चार और एक हासिल होती है जो जोड़े थे हम लोग तो यह हो जाएगा पाँच, यानी कि ए का मान कितना आया तिरपन। तो हमें जो है ए और डी का मान ज्ञात हो चुका है। इसे डिवाइड करते हुए इस साइड लिख लेता हूँ, लिखेंगे इसलिए देख सकते हैं पहला पद यानी कि ए वन ज्ञात करना है और ए वन बराबर होता है ए और ए का मान कितना है तिरपन, तो पहले में हम लोगों को तिरपन भरना होगा। ए टू ज्ञात करते हैं, ए टू तो पहले से ही दिया गया है, ए थ्री ज्ञात करते हैं, ए थ्री तो ए थ्री बराबर लिखेंगे ए प्लस टू डी और ए ए के स्थान पर देख सकते हैं तिरपन लिखेंगे प्लस लिखेंगे टू इंटू डी, डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस पंद्रह, माइनस पंद्रह और जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा तेईस हो जाएगा। कितना हो जाएगा तेईस। इसी प्रकार अब जो है यहाँ से देख सकते हैं चौथा पद ज्ञात करना है तो लिखेंगे ए फोर बराबर, ए फोर बराबर होता है ए प्लस थ्री डी, तो लिखेंगे ए के स्थान पर तिरपन प्लस थ्री इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस पंद्रह और जब इसे हल करेंगे तो हमें जो है आठ ज्ञात हो जाएगा। इसी प्रकार पांचवा पद यानी कि ए फाइव ज्ञात करते हैं, ए फाइव बराबर होता है ए प्लस फोर डी और ए के स्थान पर लिखेंगे तिरपन क्योंकि हम लोग तिरपन ज्ञात कर चुके हैं और चार इंटू डी, डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस पंद्रह। जब इसे हल करेंगे तो हमें जो है यहाँ पर माइनस सात ज्ञात हो जाएगा। देख सकते हैं चार पद जो है चारों के लिए ज्ञात हो चुका है। लिखेंगे अतः, अतः रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान या रिक्त स्थानों की पूर्ति की पूर्ति करने वाले करने वाले संख्या बराबर लिखेंगे, करने वाले संख्या संख्या बराबर हो जाएगा तिरपन तेईस आठ और माइनस सात। और यह जो है तीसरा प्रश्न लग चुका है।
अब जो है हम लोग चौथे प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है तीन, आठ, तेरह और अठारह का कौन सा पद जो है अठहत्तर है। तो प्रश्न इसे हल करते हैं, लिखेंगे यह जो है चौथा प्रश्न है और इसमें दिया गया है तीन, आठ, तेरह और अठारह, इस प्रकार श्रेणी दी गई है। सबसे पहले इस श्रेणी से हम लोग प्रथम पद यानी कि ए का मान ज्ञात करेंगे और ए बराबर लिखेंगे तीन, क्योंकि यह सबसे पहला पद है। उसके बाद डी का मान ज्ञात करेंगे यानी सर्वांतर, और डी बराबर लिखेंगे T two minus T one, यानी कि दूसरे पद में से पहले पद को घटा लेंगे। तो आठ में से यदि तीन घटाते हैं तो हमें जो है पांच प्राप्त हो जाएगा। और प्रश्न के अनुसार जो है अठहत्तर करा है कि कौन सा पद अठहत्तर है, तो लिखेंगे ए एन बराबर अठहत्तर और जो है हमें कौन सा पद, जब पद यानी कि एन का मान पूछ रहा है तो एन का मान पूछ रहा है तो लिखेंगे चूंकि ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D, और ये जो है सिंबल जो भी है इसे इस सूत्र में रख लेंगे। ए एन बराबर देख सकते हैं अठहत्तर है तो लिखेंगे अठहत्तर बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे तीन प्लस एन तो हमें ज्ञात करना है तो एन ही रखेंगे, माइनस वन इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे पाँच। जब इसे हल करेंगे तो तीन का पहले पक्षांतर कर लेंगे तो यह हो जाएगा अठहत्तर माइनस तीन बराबर एन माइनस वन इंटू पाँच लिखेंगे। अब जो है इसे घटा लेते हैं, जब घटाएंगे तो हमें जो है पचहत्तर प्राप्त होगा, बराबर लिखेंगे एन माइनस वन इंटू पाँच। पाँच के जब पक्षांतर करेंगे हम लोग तो यह हो जाएगा पचहत्तर बटे में पाँच और इस साइड बच जाएगा दाहिने साइड एन माइनस वन। जब इसे हल करेंगे, पाँच से भाग करेंगे पचहत्तर में तो हमें जो है ज्ञात हो जाएगा, यहाँ से देख सकते हैं जब भाग करेंगे तो यह होगा पाँच पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा और एन माइनस वन लिखेंगे। जब माइनस एक का पक्षांतर करेंगे तो हमें यह जो है प्लस में परिवर्तित हो जाएगा, माइनस वन जो है किसमें परिवर्तित हो जाएगा, प्लस एक में, तो लिखेंगे एन बराबर पंद्रह प्लस एक यानी कि एन बराबर लिखेंगे सोलह। तो इस प्रकार जो है हमें आंसर प्राप्त हो चुका है। लिखेंगे अतः, अतः पद, सोलहवां पद जो है ज्ञात होगा, लिखेंगे अतः सोलहवां पद पद अठहत्तर है। और यह प्रश्न लग चुका है। अब हम लोग पांचवें प्रश्न को हल करेंगे। पांचवा प्रश्न में लिखा गया है, निम्नलिखित समांतर श्रेणियों में से प्रत्येक श्रेणी में कितने पद हैं। तो इसमें भी हमें हल करना होगा। इसी सूत्र पर लिखेंगे, यह जो है पांचवें का पहला है और इसमें दिया गया है श्रेणी में सात, तेरह, उन्नीस और इसी तरह अंतिम पद जो है दो सौ पाँच लिखा गया है। जब इसे श्रेणी से हमें ए बराबर सात ज्ञात हो जाएगा, डी यानी कि समांतर बराबर सर्वांतर सर्वांतर बराबर ज्ञात होगा, तेरह में से सात को घटा लेंगे तो लिखेंगे तेरह माइनस सात, यानी कि हमें जो है छह प्राप्त हो जाएगा। देख सकते हैं यह अंतिम पद है, अंतिम पद यानी कि लास्ट, तो लिखेंगे यल बराबर दो सौ पाँच। अब जो है हमें ज्ञात करना है कितने पद, प्रश्न कह रहा था कितने पद, यानी कि एन का मान जो है पूछ रहा है, तो लिखेंगे लिखेंगे सूत्र से चूंकि एल बराबर होता है A plus N minus one into D. देख सकते हैं ये दोनों सूत्र बिल्कुल समान है, बस ए एन के स्थान पर एल हो चुका है। तो यह सूत्र भी याद रखना बहुत ही आसान होगा। इस सूत्र पर सिंबल के मान को रखेंगे, एल के स्थान पर लिखेंगे दो सौ पाँच, दो सौ पाँच बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे सात प्लस एन का मान तो ज्ञात करना है तो लिखेंगे एन माइनस वन और इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे छह। इसमें से जो है दो सौ पाँच में से सात को घटा देंगे क्योंकि इसका पक्षांतर होगा, तो यह हो जाएगा दो सौ पाँच माइनस सात बराबर एन माइनस वन इंटू छः। जब इसे घटाएंगे तो हमें जो प्राप्त होगा एक सौ अंठानवे प्राप्त हो जाएगा। लिखेंगे एक सौ अंठानवे बराबर एन माइनस वन इंटू छः। जब छः का पक्षांतर करेंगे तो यह डिवाइड में है, हो जाएगा, इंटू में है तो ये डिवाइड हो जाएगा। लिखेंगे एक सौ अंठानवे बटे में छः बराबर एन माइनस वन, और जब इसे भाग करेंगे तो हमें तैंतीस ज्ञात होगा, तैंतीस आएगा आंसर। लिखेंगे एन माइनस वन। यहाँ पर देख सकते हैं जब माइनस वन का पक्षांतर कर लेंगे तो प्लस वन हो जाएगा और तैंतीस में जुड़ जाएगा, तो लिखेंगे एन बराबर तैंतीस प्लस वन यानी कि एन बराबर हो जाएगा चौंतीस। और यही जो है हमें ज्ञात करना था मान, लिखेंगे अतः अतः श्रेणी में श्रेणी में पदों की संख्या बराबर, पदों की संख्या बराबर चौंतीस। यानी अब हम पांचवें प्रश्न के दूसरे प्रश्न को हल करेंगे। यह हम हल करने वाले हैं पांचवें प्रश्न का दूसरा प्रश्न। प्रश्न में दिया गया है अठारह, पंद्रह सही एक बटे दो, तेरह और इसी प्रकार इस श्रेणी का अंतिम पद जो है माइनस फोर्टी सेवन यानी कि सैतालीस दिया गया है। लिखेंगे ए बराबर आठ, क्योंकि पहला पद देख सकते हैं अठारह है तो लिखेंगे अठारह, क्या होगा अठारह। उसके बाद लिखेंगे डी का मान यानी कि सर्वांतर का मान। सर्वांतर का मान ज्ञात करने के लिए लिखते हैं T two minus T one, यानी कि दूसरे पद में से पहला पद घटा देना चाहिए। दूसरा पद देख सकते हैं लिखा गया है पंद्रह सही एक बटे दो और माइनस प्रथम पद जो हो जाएगा अठारह हो जाएगा। जब इसे हल करेंगे तो हो जाएगा इकतीस बटे में दो माइनस अठारह। और इस प्रकार हमें जो है जब इसे हल करेंगे तो हमें जो है माइनस पाँच बटे दो डी का मान ज्ञात हो जाएगा। एल बराबर देख सकते हैं दिया गया है माइनस सैतालीस, तो लिखेंगे माइनस सैतालीस। और पूछ रहा था प्रश्न में कितने पद यानी कि एन का मान जो है ज्ञात करना है। लिखेंगे क्योंकि एल बराबर सूत्र होता है A plus N minus one into D. L का मान देख सकते हैं माइनस सैतालीस है तो लिखेंगे माइनस सैतालीस बराबर ए का मान अठारह है तो अठारह नोट करेंगे प्लस एन का मान तो ज्ञात करना है तो लिखेंगे एन माइनस वन और डी का मान जो है माइनस पाँच बटे दो है। जब इसका पक्षांतर करेंगे हम लोग तो यह हो जाएगा माइनस सैतालीस माइनस अठारह बराबर N minus one into minus पाँच बटे दो। इसे जोड़ लेते हैं तो जब जोड़ेंगे तो हमें जो है माइनस पैंसठ प्राप्त हो जाएगा, माइनस सिक्सटी फाइव बराबर लिखेंगे N minus one into minus पाँच बटे दो। माइनस पाँच बटे दो का जब पक्षांतर करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस पैंसठ गुणे दो बटे में माइनस पाँच बराबर लिखेंगे एन माइनस वन। अब जो है हमें माइनस पाँच से पैंसठ में भाग कर देना है तो तेरह होगा और तेरह गुणा कर देंगे दो में तो यह हो जाएगा छब्बीस, यानी कि लिखेंगे छब्बीस बराबर एन माइनस वन। और यहाँ से अब हम माइनस वन का पक्षांतर करेंगे तो एन बराबर हो जाएगा छब्बीस प्लस वन, यानी कि एन बराबर जो है सत्ताईस ज्ञात होता है। लिखेंगे अतः अतः श्रेणी में पदों की संख्या बराबर, श्रेणी में पदों की संख्या, पदों की संख्या बराबर हो जाएगा सत्ताईस। अब हम छठवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में जो है लिखा गया है ग्यारह आठ पाँच दो और इस प्रकार श्रेणी दिया गया है। प्रश्न में जो है पहले हम लोग इस श्रेणी के अनुसार ए यानी कि प्रथम पद का मान ज्ञात करेंगे जो कि ग्यारह होगा, डी का मान यानी कि सर्वांतर का मान ज्ञात करेंगे तो यह हो जाएगा आठ माइनस ग्यारह यानी कि हमें जो है माइनस तीन प्राप्त होगा। प्रश्न में लिखा गया है एक पद माइनस एक सौ पचास है, यानी कि कोई जो पद है वह जो है एक सौ पचास है, तो लिखेंगे ए एन बराबर माइनस एक सौ पचास। और जो है हमें ज्ञात करना है कि आखिर वो कौन सा पद जो है माइनस एक सौ पचास है, तो लिखते हैं सूत्र लिखेंगे, चूंकि यहाँ देख सकते हैं इसमें अंतिम पद जो है नहीं दिया गया है, तो इसलिए लिखेंगे ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो ए एन के स्थान पर लिखेंगे माइनस एक सौ पचास माइनस एक सौ पचास बराबर लिखेंगे ए के स्थान पर लिखेंगे ग्यारह प्लस एन, एन के स्थान पर तो हमें कुछ नहीं लिखना है क्योंकि इसे ही तो ज्ञात करना है, तो लिखेंगे एन माइनस वन और डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस तीन। जब ग्यारह का पक्षांतर करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस एक सौ पचास माइनस ग्यारह बराबर N minus one into minus तीन। अब जो है इन दोनों को जोड़ लेंगे तो हमें जो है माइनस एक सौ इकसठ ज्ञात होगा, बराबर लिखेंगे N minus one into minus तीन, माइनस तीन से माइनस एक सौ इकसठ में भाग कर देंगे तो यह हो जाएगा माइनस एक सौ इकसठ बटे में माइनस तीन बराबर एन माइनस वन। अब जो है माइनस से माइनस जो है विभाजित हो जाएगा और तीन से भाग करेंगे तो यह हो जाएगा एक सौ इकसठ बटे में तीन बराबर लिखेंगे एन माइनस वन। और जब एक का पक्षांतर करेंगे तो लिखेंगे एन बराबर एक सौ इकसठ बटे तीन प्लस वन। इस प्रकार एन का मान ज्ञात करेंगे तो एन का मान जो हो जाएगा यहाँ पर एक सौ चौसठ बटे में तीन हो जाएगा। और किसी भी श्रेणी का जो पद होता है वह जो है दशमलव में या भिन्न के रूप में नहीं आता है, तो यह जो है लिखेंगे माइनस एक सौ पचास जो है इस श्रेणी का कोई भी पद नहीं है। तो जो लिखना था हमें यहाँ लिखना है, प्रश्न में दिया गया है कि क्या जो है एक सौ माइनस एक सौ पचास इस श्रेणी का पद है, तो लिखेंगे अतः अतः माइनस एक सौ पचास श्रेणी श्रेणी का एक पद नहीं है, एक पद नहीं है। और यह जो है प्रश्न लग चुका है, छठवां प्रश्न। अब हम सातवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है उस A.P. का यानी समांतर श्रेणी का इकतीसवां पद ज्ञात कीजिए जिसका ग्यारहवां पद अड़तीस और सोलहवां पद जो है तिहत्तर है। तो चलिए लिखते हैं। यह जो है सातवां प्रश्न है। प्रश्न के अनुसार जो है हमें इकतीसवां ज्ञात करना है, यानी कि ए जो है इकतीस, जिसे ए प्लस तीस डी भी लिख सकते हैं, तीस डी, और हमें इसको ज्ञात करना है। और प्रश्नानुसार दिया गया है ए इलेवन यानी कि ग्यारहवां पद जो है दिया गया है, जिसे हम लोग ए प्लस दस डी लिख सकते हैं, और दिया गया है अड़तीस। इसे हम लोग समीकरण एक लिखेंगे। और सोलहवां पद दिया गया है, सोलहवां पद तो लिखेंगे ए सोलह बराबर, पहले इसे सूत्र के अनुसार लिखेंगे तो यह हो जाएगा ए प्लस पंद्रह डी बराबर दिया गया है प्रश्न में तिहत्तर, और ये जो है समीकरण दो मान लेंगे। लिखेंगे समीकरण एक में से, समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण दो को घटाने पर, तो चलिए घटाते हैं समीकरण दो को, तो लिखेंगे ए प्लस दस डी बराबर अड़तीस, और इसके नीचे लिखेंगे ए प्लस पंद्रह डी बराबर तिहत्तर, और जब इसे घटाएंगे तो निचले समीकरण का चिन्ह जो है बदल दिया जाता है। तो बदल लेते हैं, पहला पद तो कट जाएगा क्योंकि ए में से ए जब घटाएंगे तो जीरो प्राप्त होगा, और यहाँ पर देख सकते हैं जब पंद्रह में से दस को घटाएंगे तो हमें जो है माइनस पाँच ज्ञात होगा। तो लिखेंगे माइनस पाँच डी बराबर तिहत्तर में से अड़तीस घटा लेते हैं तो माइनस पैंतीस प्राप्त होगा, माइनस पैंतीस। जब माइनस पैंतीस में माइनस पाँच से भाग करेंगे तो हमें जो है प्लस सात ज्ञात होगा, जो कि डी का मान है। तो लिखेंगे डी बराबर सात समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर समीकरण एक में रखते हैं। यहाँ जो है समीकरण एक दिया गया है, ए प्लस दस इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे सात बराबर अड़तीस। जब इसे गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा दस का सात में गुणा करेंगे तो हो जाएगा सत्तर बराबर अड़तीस, यानी कि ए बराबर ज्ञात हो जाएगा अड़तीस माइनस सत्तर, और जब सत्तर में से अड़तीस को घटाएंगे तो हमें ए बराबर माइनस बत्तीस ज्ञात होगा। लिखेंगे माइनस बत्तीस। ए और डी का मान जो है ज्ञात हो चुका है, तो लिखेंगे अतः, अतः ज्ञात करना था इकतीसवां पद, तो लिखेंगे अतः ए इकतीस बराबर ए प्लस तीस डी, ए प्लस तीस डी, यानी कि ए के स्थान पर लिखेंगे माइनस बत्तीस और प्लस तीस से गुणा करेंगे डी का मान, यानी कि सात का मान, तो यह हो जाएगा माइनस बत्तीस और प्लस यह हो जाएगा दो सौ दस। जब दो सौ दस में से बत्तीस को घटाएंगे तो एक सौ अठहत्तर ज्ञात होगा। लिखेंगे एक सौ अठहत्तर। यह जो है इकतीसवां पद ज्ञात हो चुका है। अब हम आठवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है एक A.P. में पचास पद हैं, जिसका तीसरा पद बारह है और अंतिम पद एक सौ छह है, इसका उनतीसवां पद ज्ञात कीजिए। तो लिखते हैं, यह जो है आठवां प्रश्न है। प्रश्न में दिया गया था पचास पद हैं, यानी कि एन का मान दिया गया है पचास। उसके बाद तीसरा पद जो है बारह दिया गया है, तो लिखेंगे ए तीन, यानी कि ए तीसरा का मान है, इसे लिखते हैं ए प्लस टू डी भी लिख सकते हैं, और इसका मान दिया गया है बारह। और इसी प्रकार अंतिम पद यानी कि एल बराबर दिया गया है एक सौ छह, एक सौ छह दिया गया है। कह रहा है उनतीसवां पद ज्ञात कीजिए, यानी कि ए उनतीस ज्ञात करना है, जिसे हम लोग ए प्लस अट्ठाईस डी भी लिख सकते हैं, और इसे जो है ज्ञात करना है। तो लिखेंगे, देख सकते हैं इसमें कौन किस प्रकार के सूत्र हैं, इसमें जो है एल का सूत्र लगाएंगे, तो लिखेंगे चूंकि एल बराबर होता है ए प्लस कोष्टक में N minus one into D, और एल का मान जो है दिया गया है एक सौ छह, तो लिखेंगे एक सौ छह बराबर ए प्लस एन का मान जो है हमें नहीं ज्ञात है, यहाँ पर देख सकते हैं एन का मान टोटल जो है एन का मान पचास है, तो यहाँ ज्ञात है हम लोगों को पचास, एन के स्थान पर लिखेंगे पचास माइनस वन और इंटू डी के मान को हम लोग वैसे ही नोट कर लेंगे। लिखेंगे एक सौ छह बराबर ए प्लस घटा लेते हैं तो यह हो जाएगा उनचास डी। तो यहाँ पर एक समीकरण ज्ञात होता है जिसे लिखेंगे ए प्लस उनचास डी बराबर एक सौ छह। इसे समीकरण नंबर हम लोग दो मान लेते हैं और जो ए थ्री यानी कि जो तीसरा पद था इसे समीकरण एक मान लेते हैं। लिखेंगे समीकरण एक में से दो को घटाने पर, समीकरण एक में से में से समीकरण दो को घटाने पर, घटाने पर चलिए घटाते हैं। लिखेंगे सबसे पहले समीकरण एक को यानी तीसरे पद को ए प्लस टू डी बराबर बारह और जो है दूसरा समीकरण है ए प्लस उनचास डी बराबर एक सौ छह। जब इसे घटाएंगे तो निचला जो समीकरण है इसके चिन्ह को बदल लेंगे तो यह हो जाएगा माइनस और पहला पद जो है कट जाएगा क्योंकि ए में से जब ए को घटाएंगे तो जीरो प्राप्त होगा। अब जो है हमें उनचास में से दो को घटाना है तो लिखेंगे माइनस सैतालीस डी बराबर, अब एक सौ छह में से बारह को घटाना है तो माइनस चौरानवे प्राप्त होगा, लिखेंगे माइनस चौरानवे। डी का मान यदि ज्ञात करते हैं तो लिखेंगे डी बराबर माइनस चौरानवे बटे में माइनस सैतालीस और जब इसे विभाजित करेंगे तो दो ज्ञात हो जाएगा। लिखेंगे डी बराबर दो, इसे मैं डिवाइड करते हुए इस साइड लिख लेता हूं, लिखेंगे डी बराबर दो समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर समीकरण एक देख सकते हैं यहाँ पर है तो लिखेंगे a plus two into D के स्थान पर लिखेंगे दो बराबर बारह। जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा ए प्लस चार बराबर बारह और ए बराबर हमें ज्ञात होगा बारह, इसका पक्षांतर कर देंगे तो माइनस चार यानी कि ए बराबर हमें आठ ज्ञात हो जाएगा। ए का मान और डी का मान हमें ज्ञात हो चुका है तो लिखेंगे ए प्लस अट्ठाईस डी तो ए का मान देख सकते हैं आठ है तो लिखेंगे आठ प्लस अट्ठाईस इंटू डी का मान लिखेंगे दो। जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा आठ प्लस इसे गुणा कर लेते हैं तो यह हो जाएगा छप्पन। और जब इन दोनों को जोड़ेंगे तो हमें जो है प्राप्त हो जाएगा यहाँ पर चौसठ प्राप्त हो जाएगा। तो यह जो है हमें उनतीसवां पद ज्ञात हो चुका है। अब हम नौवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है, यदि किसी A.P के तीसरे और नौवें पद क्रमशः चार और माइनस आठ हैं तो इसका कौन सा पद शून्य होगा। नोट करते हैं, यह जो है नौवां प्रश्न है। प्रश्न के अनुसार जो है तीसरे पद यानी कि ए थ्री, जिसे हम लोग ए प्लस टू डी भी लिख सकते हैं, और इसका मान जो दिया गया है चार। इसी प्रकार नौवें प्रश्न को माइनस आठ प्रश्न में दिया गया है तो लिखेंगे ए नाइन, इसे लिख सकते हैं ए प्लस आठ डी, और इसका मान दिया गया है माइनस आठ। यह जो है समीकरण एक और इसे समीकरण दो मान लेंगे। हमें जो है कौन सा पद शून्य है दिया गया था प्रश्न में, यानी कि ए एन बराबर जीरो दिया गया है। लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक में से, एक में से समीकरण दो को घटाने पर, समीकरण दो को घटाने पर। चलिए समीकरण एक में से समीकरण दो को घटाते हैं। लिखेंगे ए प्लस टू डी बराबर चार और ए प्लस आठ डी बराबर लिखेंगे माइनस आठ, और जब इसे घटाएंगे तो यह हो जाएगा चिन्ह परिवर्तित और पहले पद को कट कर देंगे। जब माइनस आठ में से दो को घटाएंगे तो माइनस छह प्राप्त होगा, छह डी, और इसे लिखेंगे आठ चार बारह। तो इस प्रकार जो है डी हमें ज्ञात हो जाएगा। बारह बटे में लिखेंगे माइनस छह यानी कि माइनस दो जो है डी का मान ज्ञात होगा। लिखेंगे डी बराबर माइनस दो समीकरण, समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर समीकरण एक में रखते हैं। समीकरण एक जो देख सकते हैं दिया गया है ए प्लस टू डी, तो A plus two into D का मान लिखेंगे माइनस दो बराबर चार। जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा A minus four equal to four, यानी कि ए बराबर होगा फोर और इसका हम लोग पक्षांतर कर देंगे माइनस फोर का तो यह प्लस फोर हो जाएगा। तो ए बराबर जो है हमें आठ यानी कि एट ज्ञात हो जाएगा। ए और डी का मान जो है ज्ञात हो चुका है। तो अब हमें यह ज्ञात करना है कि कौन सा पद जो है जीरो था। तो लिखेंगे क्योंकि ए एन बराबर होता है सूत्र a plus n minus one into d. तो ए एन के स्थान पर लिखेंगे जीरो बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे आठ प्लस एन का मान तो हमें ज्ञात करना है तो एन ही रहने देंगे, माइनस वन इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे माइनस टू। जब इसे हल करेंगे तो आठ का पक्षांतर करेंगे तो माइनस आठ हो जाएगा, बराबर लिखेंगे n minus one into minus two और माइनस टू से माइनस आठ में हम लोग भाग कर देंगे तो यह हो जाएगा एन माइनस वन। भाग करने से हमें प्राप्त होगा चार हो जाएगा ज्ञात, लिखेंगे एन माइनस वन और एन का मान ज्ञात करेंगे तो चार और इसका पक्षांतर करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा तो प्लस वन लिखते हैं और एन बराबर पाँच ज्ञात होता है, यानी कि जो है पांचवा पद जो है उसका श्रेणी का पांचवा पद जो है शून्य होगा। लिखेंगे अतः अतः श्रेणी का पांचवा पद पांचवा पद जो होगा क्या होगा, शून्य होगा, पांचवा पद। अब हम दसवें प्रश्न कॉल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है किस A.P. का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है और इसका सर्वांतर ज्ञात कीजिए। तो लिखते हैं, यह जो है दसवां प्रश्न है। प्रश्न के अनुसार सत्रहवां पद बोला गया है तो लिखेंगे ए सत्रह, यानी कि इसे लिख सकते हैं ए प्लस सोलह डी। और प्रश्न में जो है सात दसवें पद का जिक्र हुआ है तो लिखेंगे ए दस यानी दसवां पद, जिसे हम लोग ए प्लस नौ डी भी लिख सकते हैं। और लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार यानी कि प्रश्न के अनुसार। प्रश्न में कहा गया था कि जो है सत्रहवां पद जो है दसवें पद से सात अधिक है, तो इसमें जो है दसवें पद में यदि हम सात जोड़ देते हैं तो यह दोनों पद जो है बराबर हो जाएंगे। तो ए सत्रह का मान यहाँ पर रखेंगे, लिखेंगे ए प्लस सोलह डी बराबर हो जाएगा, दसवें पद का मान देख सकते हैं, लिखेंगे ए प्लस नौ डी और प्लस सात पहले से मौजूद है तो इसे पक्षांतर करेंगे, चर राशि का पक्षांतर बराबर के एक साइड, तो लिखेंगे ए प्लस सोलह डी, यहाँ से इसका पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस ए और माइन प्लस नौ डी का जब पक्षांतर करेंगे तो ये भी हो जाएगा माइनस नौ डी बराबर लिखेंगे सात। ए से देख सकते हैं ए से माइनस ए को विभाजित कर देगा क्योंकि इन दोनों को घटाएंगे तो जीरो प्राप्त होगा। अब सोलह में से जो है नौ को घटा लेंगे तो हमें जो प्राप्त होगा सात डी प्राप्त होगा। लिखेंगे सात डी बराबर सात। अब जो है डी का मान ज्ञात करेंगे तो यह हो जाएगा सात बटे में सात, अर्थात जब सात से सात में भाग करेंगे तो हमें डी का मान जो है एक ज्ञात होगा। और प्रश्न में यही जो सवाल है, यही जो उत्तर आया है, यही पूछ रहा था, तो लिखेंगे अतः अतः श्रेणी का सर्वांतर, अतः सार्वांतर सार्वांतर जिसे स्मॉल डी से प्रदर्शित करते हैं बराबर होगा एक। अब हम ग्यारहवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है A.P. तीन पंद्रह सत्ताईस उनतालीस का कौन सा पद उसके चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है। तो यह जो है ग्यारहवां प्रश्न है, यह ग्यारहवां प्रश्न है और इसमें श्रेणी दिया गया है तीन पंद्रह सत्ताईस और उनतालीस, इसी प्रकार श्रेणी दिया गया है। इसमें जो है देख सकते हैं प्रथम पद यानी कि ए का मान जो है तीन दिया गया है और डी का मान ज्ञात करते हैं यानी कि सर्वांतर, और डी का मान ज्ञात करने के लिए पंद्रह से तीन में घटा लेंगे तो यह हो जाएगा पंद्रह में से यदि तीन घटा लेते हैं तो हमें जो है बारह ज्ञात हो जाएगा, यानी कि डी का मान कितना है बारह। यह जो है प्रश्नानुसार लिखेंगे चौवनवें पद यानी कि ए चौवन जो है इसे लिख सकते हैं ए प्लस तिरपन डी। लिखेंगे चूंकि ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D, और इसमें जो है चौवनवें पद पहले ज्ञात कर लेते हैं तो लिखेंगे चौवनवें पद के स्थान पर ए चौवन बराबर हो जाएगा ए के स्थान पर लिखेंगे तीन प्लस एन के स्थान पर कितना लिखेंगे चौवन, तो लिखेंगे चौवन minus one into D, D के स्थान पर बारह लिख देंगे। तो जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा तीन प्लस तिरपन इंटू बारह, तीन प्लस, अब इन दोनों का गुणा कर लेंगे तो जब गुणा करेंगे तो हमें जो प्राप्त होगा वह होगा छह सौ छत्तीस, लिखेंगे छह सौ छत्तीस, और जब इन दोनों को जोड़ देंगे तो प्राप्त होगा छह सौ उनतालीस। चौवनवा पद जो है हमें ज्ञात हो चुका है तो लिखेंगे प्रश्नानुसार, उससे पहले हम लिख लेंगे माना, माना A.P. का मतलब समांतर श्रेणी का ये नवा पद, ये नवा पद पद चौवनवें पद से, चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस अधिक है, एक सौ बत्तीस अधिक है। जब इस प्रकार लिख लेंगे तो लिखेंगे, इसके अनुसार लिखेंगे ए एन जो है किस, इससे चौवनवे पद से एक सौ बत्तीस अधिक है तो लिखेंगे ए चौवन प्लस एक सौ बत्तीस। ए एन के स्थान पर हम लोग लिख सकते हैं, देख सकते हैं ए एन के स्थान पर लिख सकते हैं A plus N minus one into D, तो लिखेंगे A plus N minus one into D बराबर ए चौवन के स्थान पर लिख सकते हैं छह सौ उनतालीस, तो लिखेंगे छह सौ उनतालीस प्लस एक सौ बत्तीस इसमें जोड़ देंगे तो लिखेंगे एक सौ बत्तीस, और जब इसे जोड़ के हल करेंगे तो प्राप्त होगा, देख सकते हैं ए का मान दिया गया है तीन, तो लिखेंगे तीन प्लस एन का मान हमें ज्ञात अभी नहीं है तो एन ही लिखेंगे, और डी का मान देख सकते हैं बारह दिया गया तो लिखेंगे बारह बराबर, इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो यह हो जाएगा सात सौ इकहत्तर। इसमें तीन का पक्षांतर कर देंगे तो होगा एन माइनस वन इंटू बारह बराबर सात सौ इकहत्तर माइनस तीन हो जाएगा। इसे घटा लेते हैं, सात सौ इकहत्तर में से तीन को घटा लेते हैं तो हमें प्राप्त होगा एन माइनस वन इंटू बारह बराबर हो जाएगा यहाँ पर सात सौ अड़सठ, लिखेंगे सात सौ अड़सठ। अब इसमें बारह से भाग कर देंगे क्योंकि बारह जो है इसका पक्षांतर होगा, तो इस साइड इसे नोट कर लेते हैं, डिवाइड करते हुए मैं इस साइड लिख देता हूँ एन माइनस वन बराबर हो जाएगा सात सौ अड़सठ बटे में बारह, तो लिखेंगे एन माइनस वन बराबर बारह से भाग कर लेते हैं, जब बारह से भाग करेंगे तो हमें चौंसठ प्राप्त होगा और माइनस एक का जब पक्षांतर करेंगे तो हो जाएगा एन बराबर चौंसठ प्लस एक यानी एन बराबर पैंसठ ज्ञात हो जाएगा। नीचे लिखेंगे अतः, अतः चौवनवें पद, चौवनवें पद से पैंसठवें पद, पैंसठवां पद एक सौ बत्तीस अधिक है, एक सौ बत्तीस अधिक है। और यही जो था उत्तर था जिसे हमें ज्ञात करना था। अब हम बारहवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है, दो समांतर श्रेणियों का सर्वांतर समान है, यदि इनके सौवें पदों का अंतर सौ है तो इनके हजारवें पदों का अंतर क्या होगा। नोट करते हैं, यह जो है बारहवां प्रश्न है, ये बारहवां प्रश्न है। लिखेंगे माना, माना प्रथम, प्रथम A.P यानी कि समांतर श्रेणी A.P का प्रथम पद, प्रथम पद बराबर ए हम लोग मान चुके हैं, तो इसलिए हो जाएगा जो है सौवां पद हो जाएगा ए सौ बराबर हो जाएगा, सौवां पद बराबर हो जाएगा ए प्लस निन्यानवे डी। और द्वितीय श्रेणी के लिए लिखते हैं, क्योंकि दो श्रेणियों को दर्शाया गया है, तो लिखेंगे द्वितीय A.P, A.P का प्रथम पद, प्रथम पद बराबर लिखेंगे ए डैश। तो जब इसका प्रथम पद ए डैश है तो लिखेंगे ए सौवां पद इसका हो जाएगा, हम लोग इसका सौवां पद लिखने वाले हैं, बराबर होगा। और इसे हल करते हुए लिखेंगे प्रश्न अनुसार, प्रश्न अनुसार इसे हल करेंगे, यानी कि प्रश्न के अनुसार। प्रश्न अनुसार जो है इन दोनों का अंतर जो है सौ दिया गया है, यानी कि ए सौ माइनस जो है प्रथम श्रेणी का सौवां पद माइनस द्वितीय श्रेणी का सौवां पद, इन दोनों का अंतर जो है सौ दिया गया है। इसके मान को रखेंगे तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं इसके स्थान पर हम लोग रखेंगे ए प्लस निन्यानवे डी, तो यहाँ लिखेंगे ए प्लस निन्यानवे डी माइनस ए दूसरा श्रेणी के लिए है ए प्लस निन्यानवे डी बराबर सौ लिखेंगे। जब इसे सरल करेंगे, हल करेंगे तो यह हो जाएगा ए प्लस निन्यानवे डी माइनस दूसरे श्रेणी का प्रथम पद और यह हो जाएगा माइनस निन्यानवे डी बराबर सौ। देख सकते हैं निन्यानवे डी में से निन्यानवे डी जब घटेगा तो यह कट जाएगा क्योंकि जीरो आंसर आएगा, तो हो जाएगा ए माइनस प्रथम पद का जो है यह प्रथम श्रेणी का प्रथम पद है और माइनस लिखेंगे द्वितीय श्रेणी का प्रथम पद बराबर लिखेंगे सौ और इसे समीकरण नंबर एक नोट कर लेंगे।
अब इसे हल करते हुए आगे लिखेंगे, माना माना हजारवें पद, जो हजारवां पद है इन दोनों का अंतर ए हजार यानी कि पहले श्रेणी का हजारवां पद माइनस दूसरे श्रेणी का हजारवां जो पद है वह जो है एक्स है। तो जब इसमें मान इसे रखेंगे, हजारवें पद का मान रखेंगे तो यह हो जाएगा, यहाँ देख सकते हैं, इसे लिखेंगे ए प्लस नौ सौ निन्यानवे डी माइनस लिखेंगे, दूसरे श्रेणी के लिए लिखेंगे ए प्लस नौ सौ निन्यानवे डी बराबर लिखेंगे एक्स। और जब इसका हम लोग कोष्टक हटाएंगे तो यह हो जाएगा ए प्लस निन्यानवे नौ सौ निन्यानवे डी माइनस प्रथा ये जो है दूसरे श्रेणी का प्रथम पद माइनस नौ सौ निन्यानवे डी बराबर एक्स। देख सकते हैं नौ सौ निन्यानवे डी में से जब नौ सौ निन्यानवे डी घटाएंगे तो यह जो है कट जाएगा और हमें प्राप्त हो जाएगा, इधर लिख लेता हूं इस साइड, हमें जो प्राप्त होगा वह होगा ए माइनस प्रथम श्रेणी का यह जो है ए है प्रथम पद है और यह जो है दूसरे श्रेणी का प्रथम पद है, बराबर क्या होगा एक्स। इसे समीकरण नंबर दो मान लेते हैं। अब समीकरण एक तथा दो की तुलना करेंगे। समीकरण एक तथा दो की तुलना तुलना करने पर, जब दो और समीकरण एक की तुलना करने पर यानी कि तुलना करेंगे तो देख सकते हैं इनका जो है बायां पक्ष बराबर है तो दायां पक्ष भी बराबर होगा, तो लिखेंगे x बराबर सौ। तो समीकरण जो है हम लोग माने थे हजारवें पद माने थे, तो इसे लिखेंगे अतः हजारवें पद यानी कि प्रथम श्रेणी का हजारवां जो पद है इसका अंतर अगर दूसरे श्रेणी के हजारवें पद से किया जाए तो उसका मान x माने थे और x का मान कितना आया है, सौ आया है। तो यही जो है उत्तर है, लिखेंगे इसलिए इसलिए हजारवें हजारवें पद का पद का अंतर भी अंतर भी सौ होगा। तो इस प्रकार यह प्रश्न आसानी से लग जाएगा।
अब हम तेरहवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है, तीन अंकों वाली कितनी संख्याएं सात से विभाज्य है। तो हमें जो है तीन अंकों वाली संख्याएं ढूंढनी है जो सात से विभाज्य हो। तो लिखते हैं, यह जो है तेरहवां प्रश्न है। लिखेंगे तीन अंक वाली सबसे छोटी जो संख्या होती है वह होती है 105। तो लिखेंगे सात से विभाज्य, सात से विभाज्य तीन अंकों की, तीन अंकों की छोटी संख्या बराबर, छोटी संख्या बराबर होता है 105। तो लिखेंगे 105। और सात से विभाज्य जो होती है तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तीन अंकों की, तीन अंकों की बड़ी संख्या, बड़ी संख्या बराबर होता है नौ सौ चौरानवे। तो इसलिए लिखेंगे, इसलिए प्राप्त, प्राप्त श्रेणी बराबर लिखेंगे, प्राप्त श्रेणी यानी कि A.P. जो ज्ञात होगा, प्राप्त A.P. श्रेणी जो ज्ञात होगी वह हो जाएगी, पहले लिखेंगे 105, दूसरा ज्ञात करने के लिए इसी में जो है सात जोड़ देंगे तो हमें ज्ञात हो जाएगा 112। तीसरा ज्ञात करने के लिए इसमें सात और जोड़ देंगे तो यह हो जाएगा एक सौ उन्नीस। इस प्रकार जो है श्रेणी का अंतिम जो पद होगा वह होगा नौ सौ चौरानवे। श्रेणी से जो है देख सकते हैं ए बराबर एक सौ पाँच ज्ञात हुआ और जो है डी बराबर जो है ज्ञात करेंगे सर्वांतर जो होगा एक सौ बारह में से एक सौ पाँच घटा देंगे तो सात ज्ञात होगा। और एल बराबर देख सकते हैं लास्ट जो पद है वो क्या है नौ सौ चौरानवे है। प्रश्न में जो है कितने पद कह रहा है, कितनी संख्याएं यानी कि पद, तो हमें एन का मान पूछ रहा है तो लिखेंगे एन बराबर क्वेश्चन मार्क। चूंकि हम जानते हैं कि एल बराबर होता है सूत्र A plus N minus one into D, तो इसी सूत्र पर रखेंगे इन सभी सिंबल के मान को। देख सकते हैं एल के स्थान पर लिखेंगे नौ सौ चौरानवे, लिखेंगे नौ सौ चौरानवे बराबर ए के स्थान पर लिखेंगे एक सौ पाँच प्लस एन के स्थान पर यही तो हमें ज्ञात करना है तो एन के स्थान पर एन ही लिखेंगे माइनस वन इंटू डी के स्थान पर सात लिखेंगे। अब जो है एक सौ पाँच का जब पक्षांतर करेंगे तो लिखेंगे नौ सौ चौरानवे माइनस एक सौ पाँच बराबर एन माइनस वन इंटू सात। इसे घटा लेते हैं, जब इसे घटाएंगे तो हमें जो प्राप्त होगा आठ सौ नवासी प्राप्त हो जाएगा। लिखेंगे बराबर एन माइनस वन इंटू सात। अब सात से भाग लगा देंगे आठ सौ नवासी में, लिखेंगे आठ सौ नवासी भागे सात बराबर एन माइनस वन। सात से जो है अब आठ सौ नवासी में भाग कर देंगे, तो जब भाग करेंगे तो हमें जो है एक सौ सत्ताईस प्राप्त होगा। बराबर लिखेंगे एन माइनस वन। तो एन का मान जब ज्ञात करेंगे माइनस वन का पक्षांतर कर कर, तो यह हो जाएगा एक सौ सत्ताईस प्लस एक यानी कि एक सौ अट्ठाईस। और यही वह संख्या है जिसे हमें ज्ञात करना था। लिखेंगे अतः, अतः प्रश्न के अनुसार तीन अंकों वाली, तीन अंकों वाली, अंकों वाली विभाज्य या तीन अंकों वाली एक सौ अट्ठाईस संख्याएं, संख्याएं सात से विभाज्य हैं, सात से विभाज्य, विभाज्य है। और यह जो है प्रश्न तेरहवां प्रश्न लग चुका है। अब हम चौदहवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है दस और दो सौ पचास के बीच में चार के कितने गुणज हैं। तो नोट करते हैं, यह जो है चौदहवां प्रश्न है। प्रश्न के अनुसार जो है हमें वह संख्याएं ज्ञात करनी है, ज्ञात करनी है कि कितनी संख्याएं हैं जो दस और दो सौ पचास के बीच है। तो लिखेंगे दस और दो सौ पचास के बीच, बीच स्थित, स्थित चार के गुणज, चार के गुणज, गुणज बराबर लिखेंगे। हमें जो है दस और दो सौ पचास के बीच में लिखना है, यानी कि दस से बड़ी होनी चाहिए जो चार से विभाजित हो जाए, यानी कि कट जाए। तो दस से बड़ी बारह है जो कि चार से भी विभाजित हो जाएगी। और इसके बाद जो है सोलह वह संख्या है जो चार से विभाजित होती है। इसी प्रकार दो तीन संख्याएं लिखकर और इसके अंतिम संख्या को जो कि चार से विभाजित हो और दो सौ पचास से कम हो, तो वह संख्या नोट कर लेंगे जो है दो सौ अड़तालीस।
यह एक समांतर श्रेणी प्राप्त होता है और इसमें लिखेंगे ए बराबर देख सकते हैं कितना है, बारह है, और डी बराबर लिखेंगे चार, क्योंकि सोलह में से जब बारह घटाएंगे तो चार प्राप्त होगा। एल बराबर लिखेंगे दो सौ अड़तालीस, यानी कि लास्ट पद, अंतिम पद। और जो है हमें संख्या एन ज्ञात करनी है, यानी कि कितने पद इसमें हैं। तो लिखते हैं चूंकि एल बराबर होता है A plus N minus one into D, इसलिए एल का मान लिखेंगे यहाँ पर दो सौ अड़तालीस बराबर ए का मान लिखेंगे बारह प्लस एन का मान लिखेंगे यहाँ से, देख सकते हैं कुछ नहीं है, इसे ज्ञात करना है तो एन के स्थान पर एन लिख देंगे, माइनस वन इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे चार। जब इसे बारह का पक्षांतर करेंगे तो ये लिखेंगे दो सौ अड़तालीस माइनस बारह बराबर एन माइनस वन इंटू चार। अब इसमें से बारह घटा लेते हैं तो जब घटाएंगे तो हमें प्राप्त होगा दो सौ छत्तीस, लिखेंगे दो सौ छत्तीस बराबर एन माइनस वन इंटू चार। अब जो है चार का पक्षांतर करेंगे तो यह इससे डिवाइड हो जाएगा, लिखेंगे दो सौ छत्तीस बटे में चार बराबर एन माइनस वन। चार से भाग कर देंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा, यहाँ पर भाग करेंगे तो यह हो जाएगा उनसठ प्राप्त हो जाएगा, बराबर लिखेंगे एन माइनस वन। और जब माइनस वन का पक्षांतर करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा, तो लिखेंगे एन बराबर उनसठ प्लस वन यानी कि साठ। यानी कि इसमें कितनी संख्याएं होंगी जो दस और दो सौ पचास के बीच होंगी, तो वह साठ संख्याएं होंगी। लिखेंगे अतः अतः चार के गुणज गुणजों की संख्या बराबर संख्या बराबर साठ। अब हम पंद्रहवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है एन के किस मान के लिए दोनों समांतर श्रेणियों तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ और तीन, दस, सत्रह के एनवें पद बराबर होंगे। तो इसे नोट करते हैं, हल करेंगे। यह जो है पंद्रहवां प्रश्न है। इसमें प्रथम श्रेणी के लिए लिखेंगे, प्रथम श्रेणी के लिए, प्रथम श्रेणी के लिए लिखेंगे। प्रथम श्रेणी में दिया गया है तिरसठ, पैंसठ, सड़सठ और इसी प्रकार श्रेणी बना दिया गया है। तो इसमें जो है ए बराबर देख सकते हैं क्या है, तिरसठ है। डी बराबर पैंसठ में से तिरसठ घटा लेंगे तो हमें जो प्राप्त होगा वह प्राप्त हो जाएगा, यहाँ से दो प्राप्त हो जाएगा। इसमें लिखेंगे इसलिए ए एन बराबर ए प्लस एन, यानी कि ए के स्थान पर लिखेंगे तिरसठ प्लस एन, एन के स्थान पर एन रहने देंगे, माइनस वन इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे दो, और ये समीकरण नंबर वन जो है हम लोग मान लेंगे। अब लिखेंगे द्वितीय श्रेणी के लिए, द्वितीय श्रेणी के लिए, श्रेणी के लिए लिखेंगे। द्वितीय श्रेणी के लिए जो है दिया गया है प्रश्न में तीन, दस, सत्रह और इस प्रकार श्रेणी दिया गया है। तो ए बराबर तीन ज्ञात होगा और डी यानी कि सर्वांतर बराबर हो जाएगा, दस में से तीन को घटा लेंगे तो सात ज्ञात हो जाएगा। लिखेंगे इसलिए ए एन बराबर हो जाएगा ए, ए यानी कि तीन plus N minus one into D के स्थान पर लिखेंगे सात, और यह समीकरण दो के लिए दो मान लेंगे। लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, प्रश्न के अनुसार जो है प्रथम जो है श्रेणी का एनवा पद द्वितीय श्रेणी के एनवें पद के बराबर है। तो लिखेंगे यह जो है द्वितीय श्रेणी है और यह जो है प्रथम श्रेणी है। तो लिखेंगे प्रथम श्रेणी का एनवा पद जो बराबर है द्वितीय श्रेणी के एनवें पद के बराबर है। तो इसका मान यहाँ से समीकरण एक से नोट कर लेंगे, तिरसठ plus N minus one into D के स्थान पर दो लिखा गया है, बराबर लिखेंगे द्वितीय श्रेणी का एनवा पद देख सकते हैं यहाँ पर है दूसरा समीकरण तीन plus N minus one into सात, और जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा तिरसठ plus two N minus two बराबर तीन प्लस सात एन माइनस सात। अब जो है एन को बराबर के एक तरफ और संख्याओं को बराबर के दूसरे तरफ रखेंगे तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं सात एन माइनस हो जाएगा, इसका पक्षांतर करेंगे सात एन माइनस टू एन, और इस साइड बाएं साइड लिखा गया है तिरसठ माइनस टू, और इधर से जो है तीन का पक्षांतर करेंगे तो माइनस तीन हो जाएगा, और सात का पक्षांतर कर, करेंगे तो प्लस सात हो जाएगा। अब जो है इन संख्याओं को जोड़ और घटाने के द्वारा हल कर लेंगे।
तो हमें जो है पैंसठ प्राप्त होगा। लिखेंगे पैंसठ, पैंसठ बराबर लिखेंगे। देख सकते हैं सात एन में से दो एन घटाएंगे तो पांच एन ज्ञात होगा और एन बराबर हमें प्राप्त हो जाएगा पैंसठ बटे में पांच यानी कि तेरह। तो तेरह हमें ज्ञात हो चुका है। तो तेरह ही तेरहवां जो पद होगा वही वह संख्या है जिसके दोनों श्रेणियों के मान बराबर होंगे। लिखेंगे अतः, अतः दोनों श्रेणियों का, श्रेणियों का तेरहवां पद, तेरहवां पद बराबर होगा, बराबर होगा। और यह जो है प्रश्न लग चुका है। अब हम सोलहवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है वह A.P. ज्ञात कीजिए जिसका तीसरा पद सोलह है और सातवां पद पांचवें पद से बारह अधिक है। तो नोट करते हुए लिखेंगे यह जो है सोलहवां प्रश्न है। प्रश्न के अनुसार ए थ्री यानी कि तीसरा पद जो है सोलह दिया गया है, जिसे ए प्लस टू डी लिख सकते हैं और इसका मान जो है सोलह दिया गया है। समीकरण वन इसे मान लेते हैं। लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्न के अनुसार, प्रश्नानुसार जो है सातवां पद यानी कि ए सेवन जो है यह जो है बारह अधिक है पांचवें पद से, तो पांचवें पद में हम लोग बारह जोड़ देंगे तो यह जो है सातवें पद के बराबर हो जाएगा। लिखेंगे ए सेवन, ए सेवन बराबर होता है ए प्लस सिक्स डी यानी कि छह डी बराबर लिखेंगे ए प्लस फोर डी, यह जो है पांचवें पद के मान के बराबर होता है। लिखेंगे प्लस बारह। जब ए और चार डी का जब पक्षांतर करेंगे बाएं पक्ष में तो यह हो जाएगा ए प्लस छह D minus A minus four D बराबर बारह। देख सकते हैं माइनस ए में से जब ए को घटाएंगे तो यह जो है जीरो प्राप्त होगा, इसलिए इसे कट कर देंगे और लिखेंगे छह डी माइनस फोर डी बराबर लिखेंगे बारह। अब घटाते हैं, जब घटाएंगे तो हमें टू डी ज्ञात होगा जो कि बारह के बराबर होगा और डी बराबर हमें प्राप्त हो जाएगा बारह बटे में दो यानी कि डी बराबर हमें छह ज्ञात होता है। लिखेंगे डी बराबर छह समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर।
रखने पर। चलिए समीकरण एक को नोट करते हैं। यहाँ पर दिया गया है ए प्लस टू डी, तो ए के स्थान पर लिखेंगे ए प्लस के स्थान पर प्लस ही रखेंगे और टू डी यानी कि लिखेंगे टू इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे छः, तो लिखते हैं यहाँ पर छः लिख देंगे, बराबर लिखेंगे सोलह। अब जो है दो और छह का गुणा करेंगे तो हो जाएगा ए प्लस बारह बराबर सोलह। तो जब बारह का पक्षांतर करेंगे तो यह हो जाएगा सोलह माइनस बारह और ए बराबर हमें ज्ञात हो जाएगा सोलह में से बारह घटा देते हैं चार हो जाएगा। तो ए और डी का मान जो है ज्ञात हो चुका है, तो लिखेंगे श्रेणी ज्ञात करेंगे, लिखेंगे अतः अतः A.P. बराबर A.P. बराबर लिखेंगे, श्रेणी का सूत्र होता है A A plus D A plus two D A plus three D और इसी प्रकार यह श्रेणी बनती रहती है। तो एक मान लिखते हैं सबसे पहले, एक मान देख सकते हैं चार है तो लिखेंगे चार और ए प्लस डी यानी कि लिखेंगे चार प्लस छः, डी का मान जो है छः है, और लिखेंगे ए, ए के स्थान पर लिखेंगे चार प्लस दो गुणे डी का मान, डी का मान कितना है छः है तो लिखेंगे छः, और देख सकते हैं ए प्लस थ्री डी है तो लिखेंगे ए का मान चार और प्लस थ्री इंटू डी का मान लिखेंगे छः, और यह श्रेणी तैयार हो जाएगी। लिखेंगे अब इसे हम लोग चार, यहाँ पर दस हो जाएगा और सोलह और बाईस, इस प्रकार यह श्रेणी ज्ञात हो जाएगी और यह श्रेणी हमें प्राप्त हो चुकी है। अब हम सत्रहवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है A.P. तीन आठ तेरह और अंतिम पद जो है दो सौ तिरपन लिखा गया है। मैं अंतिम पद से बीसवां पद ज्ञात कीजिए। तो चलिए इसे हल करते हैं। सत्रहवां प्रश्न है यह। जो श्रेणी दिया गया है वह है तीन आठ तेरह और इस प्रकार श्रेणी का जो है अंतिम पद जो है दो सौ तिरपन दिया गया है।
श्रेणी से हम लोग ए का मान ज्ञात कर सकते हैं तीन, डी का मान ज्ञात कर सकते हैं आठ में से तीन घटा देंगे तो हमें जो है आठ में से तीन घटाएंगे तो पांच ज्ञात होगा। एल बराबर देख सकते हैं अंतिम पद लिखा गया है दो सौ तिरपन और जो है कह रहा है बीसवां पद, यानी कि एन बराबर लिखेंगे, एन बराबर बीस। अब सूत्र पर लिखते हैं, लिखेंगे चूंकि अंतिम, अंतिम पद से, पद से बीसवां पद, बीसवां पद बराबर सूत्र होता है L minus N minus one into D. इसी सूत्र पर हल करेंगे। एल के स्थान पर लिखेंगे दो सौ तिरपन माइनस एन के स्थान पर लिखेंगे, देख सकते हैं बीस, लिखेंगे बीस माइनस वन इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे पांच। जब इसे हल करेंगे तो यह हो जाएगा दो सौ तिरपन माइनस बीस में से एक घटा देंगे तो उन्नीस हो जाएगा और जो है पांच का गुणा कर देंगे इसमें, तो लिखेंगे दो सौ तिरपन माइनस उन्नीस का पांच में गुणा करेंगे तो पंचानवे ज्ञात होगा। अब इन दोनों को जो है यहाँ से जो है घटाएंगे, दो सौ तिरपन में से पंचानवे को घटाएंगे यदि हम, तो हमें जो है यहाँ पर एक सौ अंठावन प्राप्त होगा। लिखेंगे एक सौ अंठावन। अतः नीचे लिखेंगे अतः, अतः अंतिम पद से, अंतिम, अंतिम पद से बीसवां पद, बीसवां पद एक सौ अंठावन है। और यह प्रश्न लग चुका है। अब जो है अठारहवां प्रश्न हल करेंगे। प्रश्न में देख सकते हैं लिखा गया है किसी A.P. के चौथे और आठवें पदों का योग चौबीस है तथा छठवें और दसवें पदों का योग चौवालीस है। इस श्रेणी के प्रथम तीन पद ज्ञात कीजिए। प्रश्न अनुसार लिखेंगे प्रथम शर्त से। पहले लिख लेते हैं माना प्रथम पद, प्रथम पद बराबर ए और इसका सार्वंतर मान लेते हैं। सार्वंतर, सार्वंतर जो होगा वह डी है। तो लिखेंगे प्रथम शर्त से, प्रथम शर्त से, प्रथम शर्त से दिया गया है चौथे और आठवें पद का योग, यानी कि A four plus A eight का योग जो है चौबीस दिया गया है। तो ए फोर के स्थान पर लिखेंगे ए प्लस थ्री डी प्लस ए एट के स्थान पर यानी कि आठवें पद जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए प्लस सेवन डी यानी कि सात डी बराबर कितना? चौबीस। अब इसे कोष्टक को तोड़ते हुए सरल करते हुए हल करेंगे तो यह हो जाएगा ए प्लस ए यानी कि टू ए हो जाएगा और सात और तीन डी को जोड़ेंगे तो दस डी हो जाएगा, लिखेंगे दस डी बराबर चौबीस। देख सकते हैं दोनों पक्षों में सभी पदों में जो है दो कॉमन है तो लिखेंगे ए प्लस पांच डी बराबर हो जाएगा बारह और यह जो है समीकरण नंबर एक हमें ज्ञात होता है। लिखेंगे इस साइड हल करते हैं इसे, इसे मैं डिवाइड कर देता हूं जिससे आप लोग अच्छे से नोट्स तैयार कर सकते हैं। द्वितीय शर्त से हल करेंगे, द्वितीय शर्त से, द्वितीय शर्त से, द्वितीय शर्त से प्रश्न में कह रहा था कि छठवें और दसवें पदों का योग, छठवें यानी कि ए सिक्स प्लस दसवें यानी कि ए टेन का जो योग है वह चौवालीस है। छठवें पद को लिख सकते हैं ए प्लस फाइव डी और जो है दसवें पद को लिखेंगे ए प्लस नाइन डी बराबर चौवालीस। इन दोनों ए और ए को जोड़ेंगे तो टू ए प्राप्त होगा और पांच डी और नौ डी को जोड़ेंगे तो हमें चौदह डी प्राप्त हो जाएगा, बराबर लिखेंगे चौवालीस लिखेंगे। इसलिए दोनों देख सकते हैं दोनों पक्षों में जो है दो कॉमन है तो लिखेंगे ए प्लस सात डी बराबर बाईस। यह जो है समीकरण दो है। लिखेंगे समीकरण एक में से दो को घटाने पर, समीकरण एक में से दो को घटाने पर, दो को घटाने पर जब एक में से दो को घटाएंगे तो इसे लिखेंगे, घटा लेते हैं, ए प्लस फाइव डी बराबर दिया गया है बारह समीकरण एक, और दूसरा समीकरण दिया गया है ए प्लस सात डी बराबर बाईस। जब इसे घटाएंगे तो निचले जो समीकरण है इसका चिन्ह बदल लेंगे, उसके बाद ए को ए से घटाएंगे तो जीरो प्राप्त होगा, इसलिए इसे कट कर देते हैं। और यहाँ से सात डी में से पांच डी घटाएंगे तो माइनस टू डी ज्ञात होगा, बराबर लिखेंगे। और माइनस बाईस में से यदि बारह घटाते हैं तो हमें जो है माइनस दस ज्ञात होगा, तो डी बराबर ज्ञात हो जाएगा माइनस दस बटे में माइनस दो यानी कि पांच ज्ञात हो जाएगा। हमें जो है डी ज्ञात हो चुका है, लिखेंगे डी बराबर पांच समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर। समीकरण एक यहाँ पर दिया गया है ए प्लस पाँच डी, यानी कि पाँच जो संख्या लिखेंगे और डी के स्थान पर लिखेंगे पाँच, क्योंकि डी का मान जो है पाँच आया है, लिखेंगे पाँच बराबर बारह। जब इसे हल करेंगे, गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा पाँच का पाँच में गुणा करेंगे तो पच्चीस ज्ञात हो जाएगा, बराबर लिखेंगे बारह, और इस प्रकार जो है ए बराबर हो जाएगा बारह माइनस पच्चीस, यानी कि ए बराबर जो है माइनस तेरह ज्ञात होगा। लिखेंगे अतः, अतः प्रथम पद, प्रथम पद जो है प्रश्न में जो है तीन प्रथम तीन पद ज्ञात करने के लिए कह रहा था, तो लिखेंगे प्रथम पद यानी कि ए वन, यानी कि पहला पद। पहला पद जो होता है ए होता है और ए का मान देख सकते हैं माइनस तेरह है तो लिखेंगे माइनस तेरह। दूसरा पद ज्ञात करते हैं ए टू, और ए टू जो होता है ए प्लस डी होता है। देख सकते हैं ए का मान जो है माइनस तेरह है प्लस डी का मान जो है पाँच है, तो लिखेंगे पाँच, और जब इसे घटाएंगे तो माइनस आठ ज्ञात होगा। तीसरा पद ज्ञात करते हैं तो तीसरा पद लिखेंगे ए थ्री, और ए थ्री बराबर होता है ए प्लस टू डी। लिखेंगे ए के स्थान पर माइनस तेरह प्लस टू इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे पाँच, और जब इसे हल करेंगे तो हमें जो है माइनस तीन प्राप्त होगा। लिखेंगे अतः, अतः या इसलिए भी लिख सकते हैं, इसलिए प्रथम तीन पद, प्रथम, प्रथम तीन पद, पद बराबर हो जाएगा माइनस तेरह, माइनस आठ और माइनस तीन। अब हम उन्नीसवें प्रश्न को हल करेंगे। प्रश्न में लिखा गया है, सुब्बा राव ने उन्नीस सौ पंचानवे में पाँच हजार रुपये के मासिक वेतन पर कार्य करना आरंभ किया और प्रत्येक वर्ष दो सौ रुपये की वेतन वृद्धि प्राप्त की। किस वर्ष में उसका वेतन सात हजार रुपये हो जाएगा? तो यह जो है उन्नीसवां प्रश्न है। प्रश्न में जो दिया गया है तो लिखेंगे यहाँ पर जो है जो शुरुआती उसका वेतन है वह है पाँच हजार, तो लिखेंगे शुरुआत यानी प्रथम पद और इसे लिखेंगे पाँच हजार, पाँच हजार रुपये। और डी यानी कि प्रत्येक जो है बढ़ रही है उसके प्रत्येक माह दो सौ रुपये, तो इसे लिखेंगे दो सौ रुपये। लिखेंगे इसके नीचे माना, माना यन वर्षों में, यन वर्षों में सुब्बा राव, सुब्बा राव का वेतन, का वेतन बराबर लिखेंगे वेतन, जिसे हम ए एन मानेंगे, एन बराबर लिखेंगे सात हजार रुपया। चूंकि सूत्र हम जानते हैं कि ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. A N के स्थान पर लिखेंगे सात हजार रुपया, सात हजार बराबर ए के स्थान पर पांच हजार लिखेंगे, पांच हजार प्लस एन का मान हमें ज्ञात करना है और माइनस वन इंटू डी के स्थान पर लिखेंगे दो सौ। अब जो है पांच हजार का पक्षांतर करेंगे तो यह हो जाएगा सात हजार माइनस पांच हजार बराबर एन माइनस वन इंटू दो सौ। जब सात हजार में से पांच हजार घटा देंगे तो हमें जो है दो हजार प्राप्त होगा, बराबर लिखेंगे एन माइनस वन इंटू दो सौ। और जब दो सौ का पक्षांतर करेंगे तो यह हो जाएगा दो हजार बटे में दो सौ बराबर एन माइनस वन। जब इसे दो हजार में दो सौ से भाग करेंगे तो हमें जो है ज्ञात होगा दस, तो लिखेंगे दस बराबर एन माइनस वन, यानी कि एन बराबर हो जाएगा, एक का पक्षांतर कर देंगे तो हो जाएगा दस प्लस एक, जो कि एन बराबर ग्यारह प्राप्त होगा। तो लिखेंगे अतः, अतः ग्यारह वर्षों में, ग्यारह वर्षों में, वर्षों में सुब्बा राव का वेतन, सुब्बा राव का वेतन, वेतन सात हजार रुपये होगा, सात हजार रुपये होगा। तो यह जो है उन्नीसवां प्रश्न भी लग चुका है। अब जो है बीसवां प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न में लिखा गया है, रामकली ने किसी वर्ष के प्रथम सप्ताह में पचास रुपए की बचत की और फिर अपनी साप्ताहिक बचत रुपया सत्रह दशमलव पाँच बढ़ाती गई। यदि नवे सप्ताह में उसकी साप्ताहिक वेतन दो सौ सात रुपये और पचास पैसे हो जाती है तो एन ज्ञात कीजिए। तो चलिए इसे हल करते हैं। इसे लिखेंगे इसे मैं डिवाइड करते हुए लिखूंगा। यहाँ पर हम लोग बीसवें प्रश्न को हल करेंगे। लिखेंगे यहाँ जो है प्रथम सप्ताह में, प्रथम सप्ताह में रामकली ने कितने पैसे लिए? पचास रुपए। तो लिखेंगे ए बराबर पचास रुपए और डी बराबर हो जाएगा सत्रह दशमलव पाँच रुपए। लिखेंगे माना, माना यनवें सप्ताह में, सप्ताह में साप्ताहिक बचत बराबर, साप्ताहिक बचत, बचत जो है ए एन के बराबर है। ए एन बराबर लिखेंगे दो सौ सात दशमलव पाँच जीरो, यानी कि दो सौ सात रुपये और पचास पैसे। लिखेंगे चूंकि सूत्र होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D, इसलिए एन के स्थान पर लिखेंगे दो सौ सात दशमलव पाँच जीरो बराबर लिखेंगे ए के स्थान पर पचास लिखेंगे, पचास plus N minus one into D के स्थान पर लिखेंगे सत्रह दशमलव पाँच। पचास का पक्षांतर कर देंगे तो यह हो जाएगा दो सौ सात दशमलव पाँच जीरो माइनस पचास बराबर लिखेंगे एन माइनस वन इंटू सत्रह दशमलव पाँच। अब जो है इसमें से पचास, दो सौ सात में से हम लोग पचास घटा लेंगे तो यह हो जाएगा एक सौ संतावन दशमलव एक सौ संतावन दशमलव पाँच जीरो बराबर लिखेंगे N minus one into D के स्थान पर सत्रह दशमलव पाँच। अब जो है हम भाग करेंगे एक सौ संतावन दशमलव पाँच जीरो में भाग कर देंगे सत्रह दशमलव पाँच से, लिखेंगे सत्रह दशमलव पाँच बराबर एन माइनस वन। जब इसे भाग करेंगे तो यह जो है नौ बार में विभाजित हो जाएगा, तो लिखेंगे नौ बराबर एन माइनस वन और एन बराबर हो जाएगा नौ प्लस एक यानी कि एन बराबर दस। तो लिखेंगे अतः, अतः अभीष्ट वर्षों की संख्या बराबर, अभीष्ट वर्षों की संख्या बराबर, वर्षों की संख्या बराबर होगा संख्या बराबर दस वर्ष। कितना? दस वर्ष। और यह जो है इसी प्रश्न के साथ प्रश्नावली समाप्त होती है।
Yeah.